Hello and welcome. So <clears throat> welcome to Unacademy's YouTube channel Let's Crack UPSC CSE. तो दोस्तों जैसा आप जानते हैं हम answer writing की श्रृंखला में आज अगली क्लास में आ चुके हैं। तो बहुत सारी क्लासेस हमारी हो चुकी हैं एंड पर्पस इन क्लासेस का जैसा हमेशा से मैं कह रहा हूँ रहा है, एक आपको answer writing का तरीका सीखना, स्ट्रक्चर कैसे बनाना है, इंट्रोडक्शन कैसे बनाएं, बॉडी कैसे बनाएं, कंक्लूजन कैसे बनाएं। तो ये प्राइमरी तो जो पर्पस था I think ये फुलफिल हो चुका है स्टार्टिंग के ही कुछ क्लासेस में। एंड अब जो ये पर्पस रहा है कहीं ना कहीं आपकी जो कंटेंट है उसको कैसे इम्प्रूव करें, जो कंटेंट ऑलरेडी है आपके पास कैसे इंश्योर करें कि उसमें आपको बेस्ट नॉलेज बेस्ट कंटेंट आ सके, कंटेंट भी इम्प्रूव हो और साथ ही साथ जो नॉलेज है आपके पास उसमें भी बेस्ट इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। तो एक मिनट दीजिए, आवाज़ तो क्लियर आ रही है। एंड दो मिनट बस, okay. Hmm so hello Sheetal, good afternoon, good afternoon Simran, good afternoon Netaji, good afternoon Bhavya, hello Mithun. तो <clears throat> आप लोगों की काफ़ी डिमांड्स भी हैं, कुछ कुछ उसको भी एड्रेस करना है, मुझे ध्यान है, थोड़ा वक्त लगेगा, थोड़ा वक्त लगेगा and I will make sure कि वो सारी के सारी चीज़ें एड्रेस हो जाएं, कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए, जय श्री राम लोन वुल्फ, जय श्री राम। चलिए चलिए चलिए, तो आइए सबसे पहले आज के जो सवाल हैं हमारे उनको एक बार हम जरा सा देख लेते हैं, क्या सवाल हैं हमारे आज जिनको हमें एड्रेस करना है। एक बार वो पता चल जाए तो उसे हम आगे बढ़ेंगे उसके हिसाब से। तो देखिए आज जो चार सवाल हैं हमारे, पहला है what is soil organic carbon, soil organic carbon क्या है और क्या यूटिलिटी है इसकी, क्यों ये इंपॉर्टेंट है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन जानना। नेक्स्ट जो इसी में इंपॉर्टेंट है कि क्या वो फैक्टर्स हैं जिन पर सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन निर्भर करता है। तो देखिए ये जो सवाल है ये इसीलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कॉप 14 ऑफ यूएनसीसीडी जो दिल्ली में हुई थी, कॉप 14 यूएनसीसीडी की जो दिल्ली में हुई थी, उसमें सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया है। Sir, recording and listening to your own recording, does it help in revision?
रिकॉर्डिंग से क्या मतलब कहना चाह रहे हैं आप? मतलब आप ये मेरी क्लास रिकॉर्ड करके वापस सुन रहे हैं, मतलब जो यूट्यूब में है वो कहना चाह रहे हैं या कुछ और? I am good Ami, I am good Ami, I hope you are doing well as well, है ना। तो एक बार फिर से क्लैरिफाई करके सवाल पूछिए। अच्छा सवाल मुझे लग रहा है, काफ़ी लोगों के मन में ये कुछ डाउट्स ऐसे होते हैं, तो फिर से पूछिए, मैं ज़रूर आंसर देना चाहूँगा अच्छे से। तो ठीक है, तो पहला सवाल आज है हमारा, what is soil organic carbon. COP 14 UNCCD Delhi में हुई है, तो उसके संदर्भ में ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट है वेस्टर्न घाट्स में जो इकोलॉजी का डिस्ट्रक्शन हुआ है, जंगल काटा जा रहा है, क्वेरिंग हो रही है, उससे कह रहे हैं कहीं ना कहीं जो केरला में इतने घातक फ्लड्स हुए हैं, फ्लड्स हुए हैं, लैंडस्लाइड्स हुए हैं, तो कह रहे हैं इन दोनों का कनेक्शन है। अगर आप वेस्टर्न घाट्स की इकोलॉजी को बर्बाद ना करो तो ऐसे फ्लड्स एंड लैंडस्लाइड्स नहीं होंगे। तो पहला स्टेटमेंट कह रहा है इसे जस्टिफाई कीजिए। दूसरा स्टेटमेंट कह रही है कि क्या मेजर्स चाहिए जिनके माध्यम से आप वेस्टर्न घाट्स रीजन की इकोलॉजी को बचा सकते हो। ठीक है, कस्तूरी रंगन गाडगिल कमेटी रिपोर्ट्स हैं, बट सिर्फ उतने ही नहीं है, और भी कुछ चाहिए। Sir can we expect same type of question SSC CGL? SSC CGL का मुझे आइडिया नहीं है दोस्त, मैंने कभी नहीं दिया, मैंने पेपर नहीं देखा है, मुझे आइडिया नहीं है। My own recordings of any topic, अपने रिकॉर्डिंग नोट्स बनाइए भैया, रिकॉर्डिंग क्या देखना है, नोट्स बनाइए, नोट्स, क्योंकि देखिए बार बार आपको अगर कोई चीज जाननी है तो बार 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 पढ़ना है। अभी पढ़ा, दो महीने बाद फिर पढ़ा, चार महीने बाद फिर पढ़ा, छह महीने बाद फिर पढ़ा, तो अगर रिकॉर्डिंग देखेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। नोट्स रखिए, फिर उसमें जो पार्ट पढ़नी है आपको मालूम हो जाता है धीरे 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 धीरे। तो नोट्स बनाइए, नोट्स बनाइए। नेक्स्ट है फार्मा सेक्टर, फार्मास्यूटिकल सेक्टर के लिए क्या लोकेशनल फैक्टर्स हैं। तो इस क्वेश्चन का पर्पस बड़ा सिंपल है, कोई भी लोकेशनल फैक्टर्स आए तो वो फिक्स्ड वही होते हैं, कहानी वही है, तो उनको हमें आइडेंटिफाई करना आ जाना चाहिए कि कैसे लोकेशनल फैक्टर्स आइडेंटिफाई करें इंडस्ट्री के लिए। तो फार्मास्यूटिकल सेक्टर की लोकेशनल फैक्टर क्या है वो आइडेंटिफाई कीजिए। अगेन जीएस वन ज्योग्राफी का सवाल है। एंड फाइनली कल का हमारा जो पेंडिंग सवाल था कि अंग्रेजों ने भैया एजुकेशन सिस्टम क्यों लाए, क्या जरूरत पड़ गई एजुकेशन को इंडिया में लाने की, उसे आइडेंटिफाई कीजिए। तो यही चौथा सवाल है आज का। तो पहला सवाल है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन से आप क्या समझते हैं, क्या है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन, क्यों इसको बचाना जरूरी है। तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन क्या है, number one. Number two, why is it important, है ना। तो ये वाला अप्रोच, ये वाला पार्ट है दूसरा, तो ये भी जरूरी है। एंड एक मिनट दीजिएगा, तो हाँ, तो इसके बाद तो इस तरफ सोचना शुरू कीजिए, तब तक मैं आगे आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ। तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन क्या है, क्यों ये इंपॉर्टेंट है, एंड क्या वो फैक्टर्स हैं जिन पर ये निर्भर करता है, जिनके ऊपर इसकी मात्रा निर्भर करती है। तो आइए इसको समझिए, आइए इसको समझिए। तब तक मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी जो बहुत इंपॉर्टेंट है देना, आपको वो मैं बता देता हूँ। तो इस तरफ आप सोचना शुरू कीजिए। तो yes, <clears throat> good afternoon Shive, good afternoon Shive, बड़े दिनों बाद दिख रहे हैं आप, हमेशा यूजुअली I guess offline दिखते हैं, ऑनलाइन कम दिखते हैं। तो चलिए तब तक मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बता दूं। तो इसमें अगर आप देखें दोस्तों, तो unacademy में अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको मिलते हैं daily live classes, structured courses, live test and quizzes, और साथ ही साथ आपको मिलता है इनका अनलिमिटेड एक्सेस। तो जल्दी से जाइए प्ले स्टोर, ऐप स्टोर, जैसे भी आप यूज़र हैं, एंड्रॉयड यूज़र, एप्पल यूज़र, उसके अनुसार डाउनलोड करें। डाउनलोड करेंगे तो आपको unacademy ऐप मिल जाएगी। एंड मेरा नाम जो मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए Kinjal Choudhary है। मैंने UPSC Civil Service Exams में इंटरव्यू दिया है, Mains दिया है। इसके सिवा मैंने अब तक थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को ऑफलाइन मोड में इंडिया के अलग-अलग कोनों में पढ़ाया है। तो जब भी unacademy पर आए, ये मेरी प्रोफाइल है, इसे ज़रूर फॉलो कीजिएगा। मेरी जितनी भी फ्री स्पेशल क्लासेस होती हैं आपको अवेलेबल हो जाएंगी। तो जैसा आप जानते हैं unacademy में UPSC CSE category में इंडिया के 100 प्लस टॉप एजुकेटर्स हैं। इनके द्वारा बनाया गया मोर देन 15,000 कोर्सेज आपको अवेलेबल हो जाएंगी अगर आप unacademy सब्सक्राइब कर लें तो। तो सब्सक्रिप्शन कॉस्ट है प्लस की एक साल की 49,500 रुपीज़, तीन साल की है 90,000 रुपये। लेकिन दोस्तों अगर आप KC10 code use करते हैं तो आपको मिलता है इंस्टेंट 10% ऑफ। तो इसीलिए एक साल की कॉस्ट हो जाती है 44,550, दो साल की 64,800, तीन साल की इक्यासी हज़ार रुपये, 81,000 रुपीज़। लाइकवाइज दोस्तों अगर आप आइकनिक सब्सक्रिप्शन ले, आइकनिक सब्सक्रिप्शन में आपको एक पर्सनल कोच मिलते हैं, daily mains question answer practice मिलती है, स्टडी प्लानर मिलता है और साथ ही साथ आपको मिलता है पर्सनलाइज्ड फीडबैक। तो इसकी कॉस्ट अगर देखें दोस्तों एक साल की है 69,500, तीन साल की 1,41,000 रुपए। अगर आप कोड KC10 use करोगे तो एक साल की कॉस्ट हो जाती है 62,550, दो साल की 96,300, तीन साल की 1,26,900। तो दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको बता दूं आइकनिक सब्सक्रिप्शन में आपको काफ़ी बेनिफिट्स मिलते हैं। तो इसके लिए जब भी आए unacademy में use the code KC10, क्योंकि जब आप KC10 code use करेंगे तो आपको मेरी मेंटोरशिप भी साथ में ही मिलेगी, मेंटोरशिप मिलेगी। तो जब भी आए unacademy use the code KC10। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कुछ फ्री स्पेशल क्लासेस हैं, कंप्लीट एनवायरमेंट करंट अफेयर्स हैं, उनको जरूर देखिएगा। Likewise complete course on oceanography है, ये भी फ्री स्पेशल क्लास है, इसको जरूर देखिएगा, आपके कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे ओशनोग्राफी टॉपिक में।
तो चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल, क्या भैया कोई जवाब नहीं आया? सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन से क्या समझते हैं? What is soil organic carbon? तो क्या कहना चाहेंगे आप, सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन से क्या समझते हैं? Soil organic carbon is measurable component of soil organic matter. बढ़िया। Soil organic carbon is important to chemical composition of biological productivity, fertility and nutrient holding capacity of a field, of a soil, of a land लिखिए, फील्ड मत लिखिए। सही बात है, बढ़िया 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 आंसर है, बढ़िया। यही इंट्रोडक्शन कुछ चाहिए था। ओके, तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन क्या है? चलिए डेफिनेशन तो आपको मैं अच्छा वाला दे दूंगा, प्रॉपर रिपोर्ट से चुराया हुआ, ठीक है, तो वो मैं आपको दे दूंगा। यहां मुझे बताइए जो आप लोग थोड़ा सा दिमाग लगा के एक बता सकते हैं। Carbon trapped in the soil which remain partially decompose due to climate and other factors. ठीक है, बढ़िया। एक अच्छा वाला डेफिनेशन मैं आपको चुराया हुआ रिपोर्ट से दे दूंगा, चिंता मत कीजिए। एक बढ़िया ऑफिशियल डेफिनेशन आ जाएगा जो कि अपने शब्दों में आप लिख सकते हैं और इसको अपने अनुसार यूज कर पाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं, इंपॉर्टेंस क्या है ये बताइए। ये तो आप लोग देखिए, importance of soil organic carbon आप लोग अंदाजे से ही करोगे, कोई पढ़ के नहीं जाता क्या इंपॉर्टेंस है सॉइल में ऑर्गेनिक कार्बन का। तो बेसिकली सोचिए क्या इंपॉर्टेंस होगा, क्यों सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन को प्रमोट करें। तो बहुत कॉमन सेंस है ये, कुछ स्पेशल पूछ ही नहीं रहे आपसे। ओहो, वीडियो फिर से स्टक हो गया। ओके ओके ओके, ठीक है। सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन का इंपॉर्टेंस बताइए, मैं तब तक वीडियो भी ठीक कर दूंगा एंड मैं आपकी बात सुन ही रहा हूं। तो <clears throat> हम्म, तो आप लोगों ने कहा वाटर रिटेंशन, बहुत बढ़िया, ओके। प्लांट ग्रोथ, सही बात है। सॉइल एरेशन, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। Soil fertility, productivity, stability, more fertility, यही चाहिए, यही चाहिए आपको। ऑन the toe सोचना और आंसर बनाना, तो कुछ अलग नहीं है। मेंटेन कार्बन साइकिल, जो वो सब कुछ जो जमीन पे आप मैन्योर डालते हो, गोबर डालते हो, उससे जो बेनिफिट मिलेगा वो सब मिलता है। तो क्यों इंपॉर्टेंट है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन? यही सारे कारण जो आपने बताए, ठीक है। और, और, और क्लाइमेट चेंज के लिए क्या है? सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन इंक्रीज होगी तो क्लाइमेट चेंज क्या होगा, उसके चांसेस ज्यादा होंगे या कम होंगे? ज्यादा होंगे या कम होंगे?
Reduce carbon in atmosphere, climate change aggravate होगा। अगर वो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन नहीं होता तो वो वो कार्बन कहाँ चला जाता? एटमॉस्फेयर में CO2 के रूप में चला जाता। हाँ, क्लाइमेट चेंज में बहुत बड़ा रोल है, काफी ज्यादा टारगेट कर रहे हैं इसको भी कि soil organic carbon, I guess अब मैं कन्वेंशन कोई पर्टिकुलर है जो मैं भूल रहा हूं, जिसमें कि जमीन पे ऊपर के कुछ सॉइल, टॉप सॉइल में सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन को ही इंक्रीज करना है सो that climate change को एड्रेस कर सके। तो काफी चीजें हैं, क्लाइमेट चेंज से भी इसका रिश्ता प्रबल है। Carbon sequestration, yes, some pros and cons of carbon, का ये क्यों, ये कहां से आ गया? बॉन कन्वेंशन में ही है क्या कि कुछ टारगेट्स हैं जिसमें हमें इंक्रीज भी करना है? ओके चलिए, तो ये तो इंपॉर्टेंस हो गया, एंड इंपॉर्टेंस मोर और लेस आप लोग कर सकते हैं, मैंने देखा कॉमन सेंस था। तो अब बताइए, एक्चुअली अगर आपने रिपोर्ट पढ़ा है तो वो क्या फैक्टर्स हैं जिन पर सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन लेवल्स निर्भर करते हैं। तो ये जो टॉपिक है हमारा, ये GS3 environment में भी आ सकता है, GS1 agriculture में भी आ सकता है, ठीक है। तो ये दोनों के लिए रेडी रहिएगा। तो फैक्टर्स क्या है जिन पे सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन निर्भर करती है, और इसके आने के चांसेस हाई हैं क्योंकि इन न्यूज है, अपना दिल्ली डिक्लेरेशन के ही तहत आया है, तो उसकी वजह से बहुत इंपॉर्टेंट है ये। Leaching and capillary action, leaching and capillary action, leaching से सही बात है, तो इसको प्रेसिपिटेशन बोलिए, क्योंकि लीचिंग किस पर निर्भर करेगी? रेनफॉल पे, बारिश पे। तो लीचिंग के जगह लीचिंग एंड कैपिलरी एक्शन कहीं ना कहीं नेट इवेपोट्रांसपिरेशन बोल सकते हैं आप, अगर एक सेंस में जिस पर ये निर्भर कर रही है। कंजर्वेशन टिलेज प्रैक्टिसेस, बहुत बढ़िया, इस पर भी निर्भर करेगी। तो लैंड मैनेजमेंट कह सकते हैं, कैसा आपका, कैसा आपका लैंड मैनेजमेंट हो रहा है, क्या आप सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन को कंजर्व कर रहे हो, टिलेज ज्यादा कर रहे हो, तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन खत्म हो रही है। सेकेंड पार्ट में बताना है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन किसी जमीन में किस पर निर्भर करता है, क्लाइमेट पे, प्रेसिपिटेशन पे, टेम्परेचर पे, बायोटा पे, किस पे, यही पूछ रहे हैं सिंपल शब्दों में। ह्यूमन एस्पेक्ट आपने बता दिया, लैंड मैनेजमेंट शीतल ने बताया I guess, ठीक है। और बताइए टाइप ऑफ सॉइल पे, सही बात है भैया, सॉइल टाइप पे भी निर्भर करता है। अगर सॉइल टाइप ना डेजर्ट वाला बिल्कुल सैंडी होता है तो उसमें सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन कम होती है, क्लेई सॉइल में सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा होता है, ठीक है, सॉइल पे होता है। पॉटजोल सॉइल तो उसको लिखिए, क्यों, टेम्परेचर का भी तो रोल है ना, ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा होने के पीछे टेम्परेचर का भी रोल है।
तो पॉडजोल आपको याद आया तो याद कीजिए जो लैटराइट सॉइल होते हैं, है ना, जो इक्वेटोरियल रीजन्स में सॉइल होते हैं, उनमें अगर आप देखोगे तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन के लेवल्स कम होते हैं। कारण क्या होता है? हाई टेम्परेचर होती है, हाई टेम्परेचर होती है तो क्या हो जाता है? बैक्टीरियल एक्शन, माइक्रोबियल एक्शन बहुत ज्यादा होता है। तो सॉइल में जितना भी कार्बन होगा उसको तुरंत माइक्रोब कंज्यूम कर जाएँगे। लेकिन पॉडजोल वाले कोल्ड रीजन में क्या होता है? माइक्रोबियल एक्शन ज्यादा नहीं होता। तो इस वजह से आप अगर देखोगे तो सॉइल में एक बार आ गई ऑर्गेनिक कार्बन तो जल्दी डिकम्पोज नहीं होती। तो सही बात है टेम्परेचर। पीटी सॉइल तो वाटर लॉगिंग, वाटर लॉगिंग देखिए पीटी सॉइल लिखने से नहीं होगा, वो फैक्टर जिस वजह से पीटी सॉइल में ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा है तो वो बोलिए वाटर लॉगिंग। अगर वाटर लॉगिंग ज्यादा हो जाएगी तो same anaerobic conditions, anaerobic conditions तो बहुत कम ही बैक्टीरिया, बहुत कम ही माइक्रोब्स ऑपरेट कर सकते हैं, तो वो लोग क्या कर सकते हैं, सॉइल में कार्बन को बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। और कोई फैक्टर? टोपोग्राफी। टोपोग्राफी से कैसे कहना चाहेंगे? टोपोग्राफी बिल्कुल सही बात है, है वैसे। टोपोग्राफी जब आप कह रहे हैं, टोपोग्राफी जब आप कह रहे हैं तो उसमें क्या होगा, ये जो जहाँ पे पहाड़ का स्लोप आता है ना, ये वाला रीजन, यहाँ पर वाटर रिटेंशन होगी, यहीं पर वाटर रिटेंशन होगी, तेराई वाला रीजन हो जाएगा। अगर सिंपल शब्दों में कहूँ तो यहीं पर तेराई होता है ना, तो तेराई वाला रीजन हो जाएगा। तो तेराई वाले रीजन में अगेन पानी जमा होगा, तो स्लोप जहाँ पर खत्म हो रहा है तो फुटहिल्स जो हैं वहाँ पर आप देखोगे पीडमोंट प्लेन्स के बाद जो आ रहा है तेराई रीजन, वहाँ पर सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा होता है। सही बात है। Topography, higher latitude more, higher latitude more, क्योंकि वो तो मैंने टेम्परेचर कह दिया ना, टेम्परेचर is the factor, वो तो कवर हो गया। Manure and compost, manure and compost human factor कुछ अलग नहीं है। Biological factor, biological factor, biota, कितनी ज्यादा वेजिटेशन है, अगर वेजिटेशन ज्यादा है तो सही बात है क्या ज्यादा हो जाएगा, ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा होगा। जितना ज्यादा प्लांट उतना ज्यादा पत्ते गिरेंगे, उतना ज्यादा सॉइल में ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा होगी। तो आपने देखा, खाली आपको कॉमन सेंस से मालूम है क्या है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन, तो आप इजीली ये आंसर कर सकते हो, कोई आपको रिपोर्ट पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। बहुत ही कॉमन सेंस भरा आंसर था। टाइम टेकन, ठीक है, एक लिए लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए अब इसका आंसर हम फॉर्मलाइज करके लिख लेते हैं। तो सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा टेक्निकल आंसर हो जाएगा अगर हम थोड़ा सा रिपोर्ट पढ़ के कर दें तो। चलिए, <clears throat> तो लिखिए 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 लिखिए, प्रॉक्सिमिटी टू इंडस्ट्रियल एरियाज, नहीं बाबा इंडस्ट्रियल एरिया का खास लेना देना नहीं है। लिखिए तो UNCCD's, UNCCD, UN Convention to Combat Desertification, UNCCD's Committee on Science and Technology, UNCCD's Committee on Science and Technology, UNCCD's Committee on Science and Technology has released, has released its report on soil organic carbon, has released its report on soil organic carbon during the COP14 of UNCCD in New Delhi. During the COP14 of UNCCD in New Delhi, the report emphasizes, छोड़ दीजिए उसको, COP14 of UNCCD in New Delhi, ठीक है। Soil organic, full stop, soil organic carbon plays a critical role in preventing, soil organic carbon plays a critical role in preventing land degradation and desertification, and desertification, ठीक है। तो एक्सप्लेन विद डायग्राम चाहिए, ओके, और could we make a map for this? Definitely कोशिश करेंगे, जहां पे पॉसिबल है ना वहां पर मैप भी हम बनाते जाएंगे, कुछ डायग्रामेटिक रखेंगे इसको, चिंता नहीं कीजिए, कर लेंगे वो, ठीक है। But this report are consolidation, हाँ हाँ, तो हमें उससे क्या, <laughs> डेफिनेटली ये लोग खुद के रिसर्च नहीं है, बहुत सारे अलग-अलग इंस्टीट्यूट्स हैं जिनके रिसर्च को कंसोलिडेट करते हैं, तो उससे हमें क्या, सही बात है, ज्ञान तो ज्ञान है उनका, कहीं से भी वो लाएं, उनके ब्रांड नेम पे चल रहा है तो हम लिखेंगे उनका ब्रांड नेम। चलिए, तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन क्या है, सबसे पहले इसको हम कुछ फॉर्मलाइज तरीके से लिख लेते हैं। एक बार सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन लिख दिया, उसके बाद ब्रैकेट में एसओसी लिख दिया, उसके बाद आप एसओसी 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 बिल्कुल यूज कर सकते हैं। खाली एक बार लिखिए सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन, ब्रैकेट में एसओसी, उसके आगे हर बार एसओसी आप यूज कर सकते हैं। चलिए, तो SOC is the carbon associated with soil organic matter, soil organic matter which comes from, which comes from, which comes from decomposition of plants, animals, microbes, leaves, woods, litter, mostly in the first few meter of the soil. यही है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन। तो ये हो गया इसका डेफिनेशन, ठीक है। तो अब आते हैं इंपॉर्टेंस पे, अब आते हैं इंपॉर्टेंस पे, जिसमें छोटे-छोटे डायग्राम्स हम डालते चलेंगे, क्योंकि ज्योग्राफी का पेपर है, एनवायरनमेंट का पेपर है, डायग्राम्स होना जरूरी है, डायग्राम्स होना जरूरी है। इंपॉर्टेंस, तो इंपॉर्टेंस देखिए, सबसे पहले सॉइल न्यूट्रिएंट, सॉइल को न्यूट्रिशन मिलता है किससे? सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन से। कार्बन साइकिल देखिए, इतना डायग्राम अगर आप डालोगे ना कार्बन साइकिल, तो वो खास एप्ट नहीं बैठता, क्योंकि कार्बन साइकिल पूरा आपसे पूछ ही नहीं रहे ना कि कैसे पेड़ पौधे एटमॉस्फेयर में भेज रहे हैं, वो नहीं पूछा जा रहा, ठीक है। तो डायग्राम थोड़ा इनोवेटिव डालेंगे। तो सॉइल न्यूट्रिशन होती है, तो nitrogen, phosphorus from decaying organic matter आपको मिलता है, तो ये डालेंगे, हाँ भैया ये भी होता है, सही बात है, सॉइल न्यूट्रिशन मिलती है। नेक्स्ट देखिए सॉइल स्ट्रक्चर। सॉइल स्ट्रक्चर को आप देखोगे तो ये क्या करता है, गुड सॉइल स्ट्रक्चर प्रमोट करता है। तो ये क्या करता है, essentially binds the soil particles together. जो सॉइल के पार्टिकल्स हैं उनको एक साथ बांधता है इनटू, इनटू स्टेबल, छोटे-छोटे टुकड़ों में जो स्टेबल हो उसमें यही बांट के रखता है, तो एग्रीगेट्स में इनमें बांटता है। तो आप अगर देखोगे तो इससे क्या होती है, सॉइल की एरेशन बढ़ती है, तो इस प्रकार से एरेटेड सॉइल होता है। दूसरा आप अगर देखोगे तो सॉइल में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी बढ़ती है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी भी आप देखोगे बढ़ती है। वाटर के पोर्स, सॉइल के पोर्स के बीच में पानी भी रिटेंशन बढ़ता है, तो ये आपको होता हुआ दिखेगा। तीसरा आप देखो सॉइल बायोलॉजी, सॉइल बायोलॉजी के लिए भी बेनिफिशियल है। तो जो सॉइल ड्वेलिंग ऑर्गेनिजम्स हैं, सॉइल में रहने वाले जो ऑर्गेनिजम्स हैं, उनके लिए आप देखोगे तो क्या मिलता है, सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन उनके लिए एक फूड सोर्स है। अर्थवर्म रहता है तो उसके लिए क्या मिलता है, उसके लिए खाने का इंतजाम हो गया सॉइल ऑर्गेनिक और सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन। फिर वैसे ही आप देखो और, अ, फूड सोर्स हो गया। इसके सिवा, इसके सिवा आप देखो तो, अ, आप कह सकते हो, अ, ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं, ये जो ऑर्गेनिजम्स हैं, जो ऑर्गेनिजम्स इसमें रह रहे हैं उनके लिए फूड सोर्स है। माइक्रोबियल, माइक्रोबियल बायोटा, ये भी बेनिफिट होता है, ये भी बेनिफिट होता है। तो इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, तो जो सॉइल ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये लोग क्या करते हैं, सॉइल में ये लोग न्यूट्रिएंट्स रिलीज करते हैं मोर यूजेबल फॉर्म में। अर्थवर्म से कैसे वर्मी कंपोस्ट बनता है, अर्थवर्म से कैसे वर्मी कंपोस्ट बनता है, है ना, खाता है वही लिटर खाता है और फिर उसको रिलीज करता है तो यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट होता है। तो वैसा सॉइल से न्यूट्रिएंट्स मिलती है। फिर सॉइल को ज्यादा न्यूट्रिएंट रिच करता है, बेसिकली ये बायोटा न्यूट्रिएंट रिच बनाता है। इसके सिवा आप देखोगे तो ये लोग सॉइल में अर्थवर्म और ये सारे जीव जो रहते हैं तो इससे सॉइल में पोर्स क्रिएट होते हैं। तो इससे क्या होता है, इन शॉर्ट सॉइल को रेजिस्टेंस होती है अगेंस्ट डिजीजेस एंड पेस्ट्स, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तीसरा हम देखें सॉइल बायोलॉजी, चौथा देखेंगे सॉइल प्रोटेक्शन।
सॉइल प्रोटेक्शन, आइए उसको समझते हैं अब। Sir, your every video taking us near to Labasa. Thank you very much, sir. I watch every night and prepare notes from your lecture. Thank you, sir. Thank you so much. Hard work. आपका नाम जो भी असली में हो, but thank you so much and it is very important. ये क्लास आप नोट्स के साथ बनाएं, अपना नोट्स बनाते चलें तो ही बेनिफिशियल बहुत ज़्यादा होगा। एंड एक नोट्स एक टॉपिक का एक समान रखें, जी एस वन एक साथ, जी एस टू एक साथ, थ्री एक साथ, फोर एक साथ। जी एस वन में भी अगर मॉडर्न हिस्ट्री है तो मॉडर्न हिस्ट्री एक साथ, सिमिलर टॉपिक्स एक साथ, है ना, तो वो बहुत बेनिफिशियल होगा, यकीन मानिए। नेक्स्ट सॉइल प्रोटेक्शन, अगर आप देखें सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन होगा ना, तो इस वजह से natural phenomena, basically extreme weather events लिखिए, जो भी एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स होती है, जो भी एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स होती है, लाइक फ्लडिंग, लाइक साइक्लोन्स, इन सब में क्या होता है, इन सब में क्या होता है, टॉप सॉइल इरोड होता है, है ना। तो increased soil organic carbon, increased soil organic carbon protects the removal of top soil. उतना आसान नहीं होगा सूखे मिट्टी की तरह डिसलॉज करके ले जाओ, उतना आसान नहीं होगा, है ना। तो एक्सट्रीम सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन होती है, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हैं, फ्लडिंग, साइक्लोन्स, तो टॉप सॉइल क्या होता है, इरोड होता है। लेकिन अगर इंक्रीज होगी सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन तो उतना आसान नहीं होता, सॉइल को प्रोटेक्ट करके रखता है। इसके सिवा पांचवा, एग्रीकल्चर में क्या बेनिफिट है, क्यों इंपॉर्टेंट है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन इंक्रीज होती है एंड प्रोडक्टिविटी भी इंक्रीज होती है, प्रोडक्शन भी प्रोडक्टिविटी भी। प्रोडक्टिविटी यानी यील्ड, एक जमीन से कितना, एक हेक्टेयर जमीन से कितना केजी कोई भी क्रॉप आप उगा ले रहे हो। I make notes every day and revise it every seven day. बस बस बस, अब आप लोग क्या करेंगे, जब तक ये क्लास चलेगी चलेगी, उसके बाद आप लोग क्या करेंगे, उसके बाद आप लोग answer writing के लिए रेडी हैं प्रॉपर तरीके से। तो अभी आपका कंटेंट काफी हो गया है, तो अब इसको ऑन the go use करना सीखिए, answer writing मजबूत कीजिएगा उसके बाद। चलिए नेक्स्ट देखिए, एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन एंड प्रोडक्टिविटी में क्या है। तो सबसे पहले देखिए, सबसे पहले देखिए तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन से आप अगर देखोगे तो स्टेबल होती है क्या? कार्बन साइकिल, जिससे क्या होता है, जिससे क्या होता है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है, एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है। सॉइल कार्बन साइकिल स्टेबलाइज होती है, नहीं नहीं, स्टेबलाइज कार्बन साइकिल, जिससे एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती है। इसके सिवा, इसके सिवा आप देखोगे, इसके सिवा अगर प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होगी तो लॉन्ग रन में प्रोडक्शन भी अपने आप क्या हो जाता है, इंक्रीज कर जाएगा, इंक्रीज कर जाता है। सॉइल हेल्थ क्या होती है, इंप्रूव करती है, इंप्रूव करती है। तो long term, long term sustainability होता है। ऐसा नहीं है आज फर्टिलाइजर डाल के बहुत खेती कर ली, फिर एक टाइम आया सॉइल न्यूट्रिएंट धुल के खत्म हो चुका है, तब एग्रीकल्चर बंद हो गई, नहीं, वैसा नहीं है। लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी होती है। We can capture carbon in the agriculture, that it will be win win situation. Yes, आखिरी पॉइंट वही तो है, आखिरी पॉइंट वही तो है। Next is fighting climate change, fighting climate change. Soil organic carbon से क्या होता है, कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन होता है, कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन होता है। तो इसीलिए इन सबसे आप कह सकते हो कि हाँ, सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन क्या है, इंपॉर्टेंट है, इसको कंजर्व करना चाहिए। अब सेकंड पार्ट ऑफ क्वेश्चन पे आते हैं। यूटिलिटी आपने बता दिया, अब वो क्या फैक्टर्स हैं जिन पे सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन निर्भर करती है, तो आइए उसको समझते हैं। तो अब आते हैं ज्योग्राफी वाले पार्ट पे ज्यादा फोकस करते हुए। तो आज के टाइम में ना जो क्वेश्चन आ रहे हैं ज्योग्राफी में, वो ऐसे ही आने के चांसेस ज्यादा होते हैं। 80-90 नंबर 250 मार्क्स के पेपर में आता है, लेकिन, लेकिन मैं आपको कह सकता हूं उसमें से 80-90 नंबर 250 में पेपर 1 में ज्योग्राफी होगा, लेकिन यकीन मानिए एक सवाल होगा जो टेक्निकल ज्योग्राफी होगी, जो मैं पढ़ाता हूं जब कोर्स में जो हम पढ़ा रहे हैं, एक ही सवाल होता है हार्डली जो कि प्रॉपर तरीके से ज्योग्राफी है। हाँ, प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी कुछ बता दो, या फिर मेंटल प्लूम क्या है बता दो, या फिर ओशनोग्राफी का कोई टॉपिक आ जाएगा। बट बाकी के जो सवाल हैं वो कहीं ना कहीं, वो कहीं ना कहीं आप देखोगे तो आज के एप्लीकेबिलिटी से ज्यादा लिंक्ड आते हैं। अगर न्यूज में शुगर इंडस्ट्री चल रहा है तो वो शुगर इंडस्ट्री पे पूछेंगे, अगर न्यूज में अभी ऑटोमोबाइल में स्लो डाउन चल रहा था तो ऑटोमोबाइल पूछ लेंगे, है ना। फार्मा इंडस्ट्री का जब बात हो रही तो फार्मा पूछा था। तो ऐसे सवाल आते हैं, तो आपको आंख कान खोल के ज्योग्राफी पढ़नी है। खाली नोट्स रट के जाएंगे तो मार्क्स नहीं आएंगे, क्योंकि सवाल बिल्कुल अलग आ रहा है। ठीक है, कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन, हाँ हाँ ये आप बना सकते हैं, एक डायग्राम से आप दिखा सकते हैं कि सॉइल है, सॉइल है और ये CO2 release करेगा तो यहां पर ग्लोबल वार्मिंग होगी और उससे आपका क्लाइमेट चेंज होता हुआ दिखेगा। तो अब क्या हो रहा है, अब क्या हो रहा है, ये CO2 instead of releasing, ये CO2 क्या हो रहा है, कुछ सीक्वेस्टर हो जा रहा है, कार्बन सीक्वेस्ट्रेशन हो जा रही है। तो इससे क्या हो जा रहा है, climate change and global warming addressed. Climate change and global warming के अगेंस्ट आप कुछ कर पा रहे हो। मिटिगेशन, मिटिगेटेड हो गया, मिटिगेट। तो इस प्रकार का आप चाहो तो डायग्राम बना सकते हो। ये डायग्राम मैं देखिए पढ़ के नहीं आया था, आपके सामने आपने बोला डायग्राम डाल सकते हैं, तो हाँ डाल सकते हैं। डायग्राम डालने में आपको हिचकिचाना नहीं है, आप कहीं भी जो चीज लिख के कहते हो वो आप डायग्राम से इजीली शो कर सकते हो, ये आपके ऊपर है। ठीक है सर, मेरे वर्चुअल मीडिया बहुत answer writing के क्लास देखे हैं, पर type of your style is best, please continue after Diwali. Thank you Suvas, I will try my best, I will try my best. And क्योंकि देखिए अब और टॉपिक्स मुझे निकालना होगा, तो मैं भी दिवाली का एक ब्रेक का इंतजार कर रहा हूं, तो अच्छे टॉपिक्स मुझे भी मिल सकेंगे। चलिए नेक्स्ट पार्ट में चलते हैं, कैसे सॉइल कार्बन लेवल्स इंप्रूव करते हैं। सॉइल कार्बन लेवल्स को क्या है वो फैक्टर्स जिन पर ये डिपेंड करते हैं, फैक्टर्स जिस पर ये डिपेंड करने वाले हैं। तो आइए इनको देखते हैं। तो पहला देखें अगर आप फैक्टर जिन पर ये डिपेंड कर रहे हैं, बेसिकली आपने सब बता दिया है, तो आइए उसको एक एक करके मैं कंसोलिडेट करके आपको बता दे रहा हूं। तो पहला फैक्टर है क्लाइमेट। क्लाइमेट तो जी साहब क्लाइमेट पे डिपेंड करता है। Rainfall and temperature, rainfall and temperature का सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंस होता है। तो इसमें अगर आप देखो रेनफॉल ज्यादा है तो इसमें क्या होता है, सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ज्यादा होती है। दूसरा आप देखो टेम्परेचर के साथ इनवर्स रिश्ता है सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन का। मतलब जहां बारिश ज्यादा होती है वहां सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन बहुत ज्यादा होती है। अगर कम बारिश होगी डेजर्ट एरिया तो बायोटा ही नहीं होगा, सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन कहां से होगी। अगर बहुत बारिश होगी तो इक्वेटोरियल वेजिटेशन बहुत सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन होनी चाहिए, लेकिन इक्वेटोरियल रीजन में टेम्परेचर भी बहुत ज्यादा होता है। अगर टेम्परेचर ज्यादा तो यहां पे लिखिए as high temperature causes, high temperature causes high microbial action, high microbial action. Microbes जो काम कर रहे हैं, ऑपरेट कर रहे हैं, अगर टेम्परेचर ज्यादा होगी तो सब खा जाएंगे वो सारा का सारा सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन, और खा के सॉइल में रहने ही नहीं देंगे। तो इसीलिए इक्वेटोरियल सॉइल्स में ऑर्गेनिक कार्बन नहीं होता। क्यों? क्योंकि माइक्रोबियल एक्शन बहुत ज्यादा होती है तो तुरंत वो खा जाते हैं, resulting in depleted, depleted soil organic carbon. Hindustani lagging even on 144p। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, <clears throat> थोड़ी देर में ठीक हो जाएगा। आजकल 4G भी वैसा ही हो गया है टेक्नोलॉजिकली, तो हम 5G की भी ऊपर चर्चा कर चुके हैं, ठीक है। तो ये समझ आ गया सभी को क्लाइमेट का क्या रोल है, रेनफॉल और टेम्परेचर का। नेक्स्ट देखते हैं सॉइल टाइप। सॉइल टाइप का क्या रोल है, सॉइल टाइप का क्या रोल है। तो इसमें लिखिए अगर हाई, अरे यार दो मिनट, दो मिनट, दो मिनट, ओहो कैमरा गया फिर से, ओके कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। हम्म, तो आप अगर देखें सॉइल टाइप की बात हो रही है तो इसमें आपको जो याद रखना है, इसमें आपको जो याद रखना है, अ, अगर क्लेई सॉइल है, क्लेई सॉइल में क्ले रिच सॉइल है, अगर क्ले रिच सॉइल है तो इसमें आपको याद रखिएगा क्ले रिच सॉइल में सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन हायर होता है और सैंडी सॉइल में, सैंडी सॉइल में <laughs> आवाज आ गई क्या आप लोगों को मेरे रिंगटोन की? <laughs> सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन लोअर होता है। <coughs> जी जी सुपर मारियो। <laughs> ठीक है, तो सॉइल टाइप आपको बताया, उसका भी इंपैक्ट बता दिया। इसके सिवा नेचुरली फर्टाइल सॉइल अगर होगी, फर्टाइल सॉइल होगी तो क्या होगा, बायोटा ज्यादा होगा। फर्टाइल सॉइल इंप्लाइज, आप चाहो तो साइक्लिक डायग्राम बना दो, है ना। Fertile soil implies higher biota, higher biota. अगर वेजिटेशन बायोलॉजिकल मैटर ही ज्यादा होगा तो higher, higher dead death and decay, higher death and decay of biota, जिससे आप देखो तो क्या होगी, हायर सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन, जिससे क्या होगा, फर्टाइल सॉइल बनेगा। तो कुछ इस प्रकार का आप एक सर्कुलर डायग्राम बना सकते हो, है ना। Diagram definitely helps you gain extra marks without any doubt. तो एक इस प्रकार का आप डायग्राम बना सकते हो, लेकिन इस डायग्राम को थोड़ा सा बेहतर बनाना मुझसे, है ना, मैंने अभी अभी सोचा, तो इस प्रकार से आप बनाइएगा, ठीक है। चार डायग्राम है तो इसके ये चार पोल हैं और इसको आप इस प्रकार से एक साइकिल बना सकते हो, इस प्रकार से, ठीक है। तो ये हो गया सॉइल टाइप। फिर देखते हैं तीसरा, सेंड कर देना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सॉइल मॉइस्चर। सॉइल मॉइस्चर का क्या रिश्ता, सॉइल मॉइस्चर, जाहिर सी बात है मॉइस्चर जितना ज्यादा होगा सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन उतनी ज्यादा होगी। अगर वाटर लॉक्ड सॉइल हो गया, पानी से ढका हुआ, तो क्या हो जाएगा, एनारोबिक डिकम्पोजिशन, ऑर्गेनिक कार्बन बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, बढ़ता जाएगा, कोई लिमिट ही नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं सॉइल एरेशन। सॉइल एरेशन, ये कोई गेस करेगा क्या होगा? एरेशन ज्यादा होगी, एरेशन ज्यादा होगी तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन क्या होगा? एरेशन मतलब, एरेशन मतलब पोर्स के बीच में कितना गैप है, कितना गैसेस एटमॉस्फेयर के इसमें घुस पा रहे हैं, घुस पा रहे हैं, that is aeration. Yes, aeration होगा तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन कम होगी, क्योंकि जितना ज्यादा एरेशन होगा उतना ज्यादा बायोलॉजिकल एक्टिविटी होगी, उतनी ज्यादा बायोलॉजिकल एक्टिविटी होगी तो ऑर्गेनिक कार्बन खत्म हो जाएगा। तो एरेशन से इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। इसलिए क्लेई सॉइल क्या होता है, बिल्कुल कॉम्पैक्ट होता है। सैंडी सॉइल क्या होता है, दूर दूर होता है। तो क्लेई सॉइल में सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा इस वजह से होता है। नेक्स्ट अगर हम देखें तो टोपोग्राफी, टोपोग्राफी, तो बॉटम ऑफ द स्लोप्स जो होते हैं उन पर आप देखोगे have higher soil organic carbon, है ना। तो इस प्रकार से आप लोग बना सकते हो। तो अगर बॉटम ऑफ द स्लोप्स अगर आप देखोगे तो यहां पर <clears throat> तो ये वाला जो पार्ट होगा, ऐसे नदी चल रही है, चल रही है, चल रही है, चल रही है, तो यहां पर आप देखोगे ना तो तेराई में कैसे फाइन सेडिमेंट्स डिपॉजिट करती है, तो वैसा ही कुछ तेराई वाले रीजन में फाइन सेडिमेंट्स डिपॉजिट होते हैं, तो क्लेई सॉइल होती है, क्लेई सॉइल होती है। तो इतने रीजन में अगर हम देखें तो बॉटम ऑफ द स्लोप्स पे सबसे पहले तो क्लेई सॉइल होता है, दूसरा आप देखो तो पुअरली ड्रेन्ड होता है, तो मॉइस्चर भी ज़्यादा हो जाता है। तो ये सारे कारण हैं कि बॉटम ऑफ द स्लोप्स पे आप देखोगे तो क्या होता है, सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन हाइयर होता है। नेक्स्ट देखते हैं टोपोग्राफी के बाद प्लांट प्रोडक्टिविटी। जाहिर सी बात है जहां पे प्लांट जितने ज्यादा होंगे, बायोटा की बात हो रही है, प्लांट प्रोडक्टिविटी, बायोटा पूरा प्लांट पे ही तो निर्भर करता है, जितनी ज्यादा plant productivity soil organic carbon उतना ज्यादा होगा। अगर डेजर्ट के एरिया में सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन क्यों नहीं है, प्लांट ही नहीं है, पत्ते ही नहीं गिरेंगे तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन आएगा कहां से, कॉमन सेंस ही है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए सॉइल मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस। अब आप फर्टिलाइजर पे फर्टिलाइजर डालते जाइए तो कहां से, कहां से ओवर टाइम आपका ऑर्गेनिक कार्बन सॉइल का वो फर्टिलाइजर खींच के खत्म कर देगा, उसको डिसॉल्व होके निकल जाएगी, या फिर बायोटिक एक्शन इतना ज्यादा होगा ओवर टाइम खत्म हो जाएगा सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन। तो इसीलिए सॉइल मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस, या फिर आप बहुत ज्यादा टिलिंग करेंगे, टिलिंग करेंगे तो उससे भी सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन खत्म हो जाएगा। तो सॉइल मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस आपके कैसे हैं, ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं तो उससे क्या होता है, ऑर्गेनिक फार्मिंग करेंगे तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा होती है। या फिर आप, अ, जीरो टिलेज करें, जीरो टिलेज, टिलिंग करें ही ना, तो उससे भी सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन ज्यादा होती है। टिलिंग मतलब वो आपने देखा होगा खेत में वो बैल चलती है और उसके पीछे हल में जो लगा के वो जमीन कोड़ते हुए जाती है ना, उसी को टिलिंग कहते हैं। तो वैसे ही टिलिंग का भी रोल है। इसके सिवा फर्टिलिटी कहां गया, मैंने फर्टिलिटी कहीं लिखा है, soil fertility, climate, soil type, soil type, इसी में लिख दीजिए, इसी में लिख दीजिए सॉइल टाइप में ही। अगर सॉइल सेलाइन है या एसिडिक है सेलाइन है या फिर हाईली एसिडिक हो जाए या हाईली अल्कलाइन यानी सेलाइन हो जाए, तो इन दौरान क्या होता है, इससे बायोटा नहीं होता। बायोटा नहीं होगा तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन भी नहीं होती। क्लियर है? यही था, यही जानना था आपको। तो बेसिकली सॉइल अगर सेलाइन हो जाए, हाईली एसिडिक हो जाए तो बायोटा नहीं, बायोटा नहीं तो सॉइल ऑर्गेनिक कार्बन नहीं। ठीक है, तो ये था पहला सवाल, पहला सवाल आज का। I hope समझ आ गया हो, चीजें याद हो जाएंगी, समझ गए तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई रटने वाली चीज नहीं है। पोडजोल सॉइल इज एसिडिक, इसीलिए मैंने टर्म गिराया हाईली एसिडिक। एसिडिक होने के पीछे कारण ही क्या है पॉडजोल का? वो एसिडिक इसीलिए हुआ है क्योंकि सॉइल में जो ऑर्गेनिक मैटर है वो organic matter over time organic acids release कर रहा है, इस वजह से वो एसिडिक है, इस वजह से वो एसिडिक है। जिंदगी भी कार्बन हो जाए, हर किसी से आसानी से बॉन्डिंग हो जाए। वाह वाह, क्या बात, क्या बात। चलिए अगले सवाल पे चलते हैं, अगले सवाल पे चलते हैं। <clears throat> Carbon की बॉन्डिंग कोवेलेंट बॉन्डिंग है तो जल्दी टूट भी जाती होगी, फिर तो मजबूत नहीं है, ऐसा पता नहीं, कोई केमिस्ट्री वाले हैं तो बता सकेंगे। चलिए नेक्स्ट सवाल है वेस्टर्न घाट्स के इकोलॉजी पे, जो कि बनता है, काफी इंपॉर्टेंट सवाल लगता तो है। तो क्यों वेस्टर्न घाट्स में आप अगर देखो तो वेस्टर्न घाट्स को लेके हमने जो प्रॉपर तरीके से उसकी जो इकोलॉजी है उसको हमने कहीं ना कहीं प्रॉपरली मैनेज नहीं किया है, जिस वजह से आप अगर देखो तो कहीं ना कहीं hazards like floods and landslides आए दिन आने लगे हैं। तो क्या करना चाहिए सो that आप वेस्टर्न घाट्स की इकोलॉजी को कंजर्व कर सको। सिर्फ गाडगिल रिपोर्ट से ही नहीं चलेगा, तो थोड़ा सा आप कस्तूरी रंगन भी ठीक है कर दो, ओमेन चंडी भी कर दो फिर, लेकिन और थोड़ा थोड़ा और थोड़ा और। चलिए तो सबसे पहले मुझे बताइए वो क्या इनसेंसिटिविटी हम लोगों ने, इंसानों ने वेस्टर्न घाट्स को लेके की है। बेसिकली क्या इकोलॉजिकल चैलेंजेस, कैसे हम वहां पे उसको ज्यादा फ्रेजाइल बनाते जा रहे हैं, वो क्या इनसेंसिटिविटी है टुवर्ड्स वेस्टर्न घाट्स जिससे फ्लड्स एंड लैंडस्लाइड्स आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये बताना है, Western Ghats had more than 40 to 60% of India's endemic species population. Yes, yes.
बढ़िया, पहला तो चिराग ने कह दिया, क्या कर रहे हैं हम लोग? इलीगल माइनिंग कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। फिर अनसाइंटिफिक स्ट्रक्चर्स बना रहे हैं, डैम बना दिया, कहीं भी कॉटेज बना दिया, रिवर का स्लोप कैसा है उसको स्टडी भी नहीं किया, ड्रेनेज बेसिन कैसा है स्टडी नहीं किया, और अनसाइंटिफिक इंफ्रास्ट्रक्चर हम वहां पर खड़ा कर दिए हैं। और बताइए, डिफॉरेस्टेशन, बहुत बढ़िया, डिफॉरेस्टेशन। और बताइए, और growing of tubular <laughs> crops on slopes, okay okay okay. Agricultural practices हमारे, एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस हमारे, एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस हमारे फॉल्टी हैं, तो फॉल्टी एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस। और बताइए, डिफॉरेस्टेशन हो गया, अनसाइंटिफिक क्रॉपिंग पैटर्न हो गया, ठीक है। इसी में आप बात करेंगे प्लांटेशंस की भी, हैफेसार्ड अर्बनाइजेशन, अनसाइंटिफिक इंफ्रास्ट्रक्चर में चला गया, एनक्रोचमेंट ऑफ वेटलैंड्स, बहुत बढ़िया, बहुत जरूरी था, encroachment of wetlands. Flood व्लड जब भी आए सबसे पहले वेटलैंड्स आएंगे। वेटलैंड्स क्या होते हैं? स्पॉन्ज होते हैं। शिफ्टिंग कल्टीवेशन I guess उतनी बड़ी समस्या नहीं है वहां पे शिफ्टिंग कल्टीवेशन की, लेकिन वहां पर आप देखोगे तो ग्रेजिंग की प्रॉब्लम है, over grazing, over grazing on slopes, specially शोला पे, शोला पे, शोला फॉरेस्ट पे ओवर ग्रेजिंग होती है, उसका बहुत बड़ी समस्या है। इलीगल लैंड एक्विजिशन, नहीं नहीं, लैंड एक्विजिशन इलीगल करके क्या कर रहे हैं, that is important, what is being done after that illegal land acquisition. नहीं नहीं, वेस्टर्न घाट्स में बहुत वेटलैंड्स हैं, मिरिस्टिका स्वैम्प्स हैं भैया, वेस्टर्न घाट्स में ही मिलते हैं मिरिस्टिका स्वैम्प्स, तो वो पूरा का पूरा वेटलैंड है, भयानक है ना। Setting up of nuclear power plant, उससे क्या होगा भाई न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाने से? आपकी क्लास का टाइम क्या होता है Suryansh? Daily 12:15 PM, daily 12:15 PM class होती है। टूरिज्म रिलेटेड इश्यूज, इंफ्रास्ट्रक्चर हमने उसमें इंक्लूड कर लेंगे कि अनसाइंटिफिक इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, रिवर के बेसिन्स में स्लोप्स बन जा रहा है, invasion of alien species like snowflake coral, coral पहाड़ में थोड़ी चला जाएगा, वो तो समुद्र किनारे रहेगा। लोकल इकोलॉजी, अच्छा इन्वेजिव स्पीशीज से बात होगी ना, तो आप ऐड करोगे इन्वेजिव स्पीशीज, यूकलिप्टस, यूकलिप्टस बहुत ज्यादा हो गया है। यूकलिप्टस की बात करोगे तो ये यूकलिप्टस प्लांटेशंस लगा दिए गए हैं, उससे प्रॉब्लम हो रही है। Inter river linking, river interlinking Panna, अ, रिजर्व में, पन्ना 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 वेस्टर्न घाट्स में थोड़े ही है, पन्ना तो अपना एमपी में। Dams and embankments, dams and embankments infrastructure में हम डाल देंगे, ठीक है, काफी हो गया, काफी हो गया। मानसून अनइवन से कुछ नहीं होगा, मानसून अनइवन से कुछ नहीं होगा। तो इन्वेजिव स्पीशीज यूकलिप्टस से क्या हो रहा है, आप अगर देखोगे तो ग्राउंड वाटर रिचार्ज जो है कम हो रही है। ग्राउंड वाटर रिचार्ज कम होती है तो सरफेस रन ऑफ क्या होगा, ज्यादा होगा। मतलब कि, मतलब कि कुछ इस प्रकार से देखिए, अगर बारिश हुई तो बारिश होने से अगर ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो रहा है, सॉइल के अंदर पानी जा रही है तो बढ़िया है, लेकिन अगर ये कंपोनेंट कम हो जाए, अगर ये कंपोनेंट कम हो जाए तो क्या होगा, मेजॉरिटी बारिश कैसे जाएगी फिर, सरफेस रन ऑफ की तरह, सरफेस रन ऑफ की तरह। ओके, वन नोट अटक गया। <laughs> रुकिए दो मिनट, रुकिए दो मिनट। तो ये हुआ पहला पार्ट कि क्या-क्या वेस्टर्न घाट्स को लेके हमने इन, अ, चेंजेस किए हैं। आ गया, आ गया, आ गया। तो सरफेस रन ऑफ अब क्या हो गई है, ज्यादा हो गई है, तो इस वजह से क्या हो रहा है, फ्लड्स आने लग गए हैं। Deccan topography can also be a issue, it can be. Landslides के पीछे जियोलॉजिकल फैक्टर्स वही हैं, डेक्कन टोपोग्राफी। लेकिन साहब पूछा वो नहीं गया है आपसे, आपसे पूछा जा रहा है इनसेंसिटिविटी किया जा रहा है इकोलॉजी को लेके, तो वो बताइए। नेचुरली जो वो एंडोर्ड है उससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपने जो किया है इनसेंसिटिविटी, that matters. Pollution ठीक है, डाल सकते हैं थोड़ा बहुत, कुछ कनेक्ट करना होगा आपको। चलिए नेक्स्ट बताइए, मेजर्स क्या होने चाहिए, मेजर्स क्या होने चाहिए आपके अनुसार। ये डायग्राम इसको हम ढंग से बनाएँगे तो ये डायग्राम यूज होगा। चलिए मेजर्स क्या होने चाहिए, तो पहला, पहला आपने कहा एग्रो फॉरेस्ट्री, और कुछ एफॉरेस्टेशन। ओके ओके ओके, तो सीधा बोलिए पहला एफॉरेस्टेशन। अब वो एफॉरेस्टेशन अलग-अलग तरीके से हो सकता है, सोशल फॉरेस्ट्री कीजिए, एग्रो फॉरेस्ट्री कीजिए, हमें उससे क्या, सही बात है। और बताइए, माइनिंग, माइनिंग को लेके एड्रेस कीजिए, इको सेंसिटिव एरियाज डिक्लेयर कीजिए, माइनिंग को रेगुलेशन कीजिए, ओके, माइनिंग को एड्रेस कीजिए, इको सेंसिटिव एरियाज बनाएँ, एसेंशियली आप वही कह रहे हैं। तो इको सेंसिटिव एरियाज होने चाहिए जहाँ पर, यहाँ पर आप बात करेंगे गाडगिल की, कस्तूरी रंगन की, इन सब की बात करने वाले हैं। वेटलैंड, वेटलैंड की बात करेंगे, ओके ओके ओके। अर्बनाइजेशन को रेगुलेट करें, वेटलैंड इंक्रोचमेंट को रेगुलेट करें, अर्बनाइजेशन, वेटलैंड इंक्रोचमेंट, सही बात है, सही बात है, सही बात है। और following proper building construction code, ठीक है, ठीक है। फॉरेस्ट डाइवर्जन, फॉरेस्ट डाइवर्जन को अलाउ ना करें। कोई लॉ वॉ है कि नहीं है, लेजिस्लेटिव कुछ कर सकते हैं या नहीं, लॉ याद कीजिए। Give examples here of Popatrao Pawar. Popatrao Pawar ji का एग्जाम्पल उतना एप्ट नहीं है, टू बी फ्रैंक, उतना एप्ट नहीं। क्रॉपिंग पैटर्न भी ठीक कर दीजिए। अरे एक बिल पड़ा है पार्लियामेंट में, लोकसभा से पास हो गया है, राज्यसभा में पड़ा है। केरला में जो फ्लड आए थे ना 2018 में और 2019 में भी वैसे आए थे, मेन प्रॉब्लम किसको कहा गया था? डैम के पानी का मैनेजमेंट का प्रॉब्लम था। डैम के सारे के सारे, देखिए डैम में ना दिक्कत क्या होती है, डैम का डुअल पर्पस होता है एंड दोनों पर्पस एक दूसरे से बिल्कुल अलग होते हैं। तो डैम का एक पर्पस है, डैम का एक पर्पस है पानी क्या करे, स्टोर करे, स्टोर करे। तो इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, <coughs> तो जितना ज्यादा पानी स्टोर करेगा उतना ज्यादा उससे बिजली बनेगी, उतना ज्यादा डैम पैसा कमा पाएगा। तो एक तरफ पर्पस है इलेक्ट्रिसिटी बनाना, उसके लिए जितना ज्यादा पानी रखोगे उतनी ज्यादा आप पैसे कमा पाओगे। दूसरे तरफ क्या पर्पस होता है डैम का, दूसरे तरफ पर्पस है डैम का कि फ्लड के पहले डैम को खाली कर दो, मानसून सीजन के पहले डैम का सारा पानी निकाल के रख दो, सो that, so that क्या हो, जब मानसून का सीजन आए तो आप पानी का जो डिस्चार्ज हो रहा है नदियों से उसको रेगुलेट कर सकोगे। तो वो क्या है, वो क्या है, फ्लड मैनेजमेंट। तो जो फ्लड मैनेजमेंट वाला है काम, ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, विरोधी है। आपको बिजली बनाने के लिए पानी ज्यादा चाहिए, फ्लड मैनेजमेंट के पहले, मानसून से पहले पानी निकलवा देना है, सही बात है। तो अगर ये दोनों एक दूसरे को अपोज करेंगे तो ऑब्वियसली जो इकोनॉमिक सेंस बनाता है लोग वही फॉलो करेंगे। तो इलेक्ट्रिसिटी के लिए डैम में पानी जमा करके रखेंगे और फिर जब बारिश बहुत ज्यादा हो गई, अनएक्सपेक्टेड हो गई, तो दरवाजे स्लूस गेट्स खुल जाएंगे, खुल जाएंगे तो बाढ़ आ जाएगा। तो इसीलिए आया है डैम सेफ्टी बिल। समझ आया सभी को? नेशनल लैंडस्लाइड ससेप्टिबिलिटी मैपिंग, बढ़िया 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 कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। डैम सेफ्टी बिल हो गया, सो that पानी कैसे मैनेज करना है, एक साइंटिफिक बॉडी होगी, कैसे वाटर इन डैम्स को मैनेज किया जाए, तो वो सब आप कर सकोगे। चलिए आगे बताइए, आगे बताइए, इसके सिवा क्या होगा? Exotic species of stopping them grow, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अच्छा, कुछ, कुछ आप अगर देखोगे माधव गाडगिल ने आइडेंटिफाई किया है, mining wining quarrying of stone आपने बता दिया, ठीक है ठीक है। तो इतने से हम कर सकते हैं, एक अच्छा आंसर हो जाएगा। चलिए अब लिखना शुरू करते हैं, लिखना शुरू करते हैं, एक अच्छा आंसर हम बना लेंगे इतने में। चलिए शुरू करते हैं, एक अच्छा आंसर हम लिख सकेंगे। तो वो क्या इनसेंसिटिविटी है उसको सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं। तो ये आंसर का इंट्रोडक्शन क्या जाएगा? आंसर का इंट्रोडक्शन अभी देखिए, रिट्रीटिंग मानसून का सीजन तो आके जाने वाला है, इस बार फ्लड नहीं आए हैं। तो जब भी ये पेपर आएगा, जो भी रिसेंट फ्लड होगी उसकी बात आप करोगे। 2018 में फ्लड आए हैं, 2019 में भी पार्शियली फ्लड आए थे केरला में, तो इनकी बात होगी। तो वेस्टर्न घाट्स के इकोलॉजी की वजह से यहाँ पे फ्लड्स आए हैं। तो जो भी रिसेंट फ्लड होगा वो आपका इंट्रोडक्शन जाएगा न्यूज का, इन न्यूज जो भी होगा। तो आते हैं सीधा सीधा अगले पार्ट ऑफ क्वेश्चन पे। वो क्या है इनसेंसिटिविटी, वो क्या है इनसेंसिटिविटी जिन वजह से वेस्टर्न घाट्स में, जिन वजह से आप देखोगे तो फ्लड्स एंड लैंडस्लाइड्स आ रहे हैं। फ्लड्स एंड लैंडस्लाइड्स इतने ज़्यादा आने लगे हैं। तो आइए इनको आइडेंटिफाई करते हैं। तो सबसे पहला है जियोलॉजिकल। तो यहां पर अगर हम देखें तो these are the west flowing rivers. West flowing rivers अगर हम देखें तो यहां पर यहां पर अगर इनकी बात होगी तो वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स अगर देखें distance between watershed and coast is very short. As a result, as a result, discharge velocity is very high. Discharge velocity जो होता है ना पानी का, is very high. Just अभी पहाड़ से उतरी है, is very, अरे यार मिट गया मिट गया, हाँ, is very high. Discharge velocity is very high. तो इस वजह से भी अगर आप देखोगे, इस वजह से आप देखोगे तो, तो ये क्या होता है, highly susceptible to erosion and flooding, highly susceptible to flooding and landslides. लेकिन क्या होता है, लेकिन क्या होता है, but the, but the river's catchment area is, is unscientifically managed. जहां से रिवर में पानी जा रही है वो अनसाइंटिफिकली मैनेज्ड होता है, जिस वजह से, तो इसी में लिख दीजिए ब्रैकेट में, आप देखोगे तो रिजॉर्ट्स बन जाते हैं, रिजॉर्ट्स बन जाते हैं। उसी रिवर के जो कैचमेंट एरिया है इसमें ओवर ग्रेजिंग होती है। इसी में आप देखोगे तो यहां पर प्लांटेशंस लग जाते हैं, तो जिस वजह से प्रॉब्लम्स को फर्दर एग्रवेट कर देता है, further aggravating the floods and landslides, landslides. समझ आया ये? ये क्लियर हुआ? तो क्या हुआ है, तो जियोलॉजिकल लिखो या फिर अपना ड्रेनेज बेसिन मिसमैनेजमेंट लिखो, ड्रेनेज बेसिन मिसमैनेजमेंट लिखो। तो ये क्या हुआ, जियोग्राफी में आएगा तो आपने जियोग्राफी से लिंक किया है इसको, ह्यूमन ज्योग्राफी, फिजिकल ज्योग्राफी सब कुछ लिख रहे हो, तो आपको ज्यादा चांसेस हैं रिवॉर्ड करने के, ठीक है। तो ये हुआ एक। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्वेरिंग, दूसरा प्रॉब्लम। तो पाम्बा रिवर में अगर आप देखोगे, पाम्बा रिवर में आप देखोगे, पाम्बा रिवर में आप गाडगिल ने, गाडगिल जी ने खुद पाया है, माधव गाडगिल, में गाडगिल ने पाया है पांबा रिवर में स्टोन पाउडर देखने मिलते हैं। जो रिवर का बेस है ना, उसमें स्टोन पाउडर देखने मिल रहे हैं। तो ये क्यों मिल रहा है? क्योंकि वहां पर जो स्टोन क्रशिंग एक्टिविटीज हो रही हैं, क्वेरिंग हो रहा है ड्यू टू क्वेरिंग। क्वेरिंग कहां पर हो रही है ये क्वेरिंग? तो ये अगर आप देखोगे तो <clears throat> querying अंदर किसके अंदर आयरन ओर माइनिंग हो रही है, आयरन ओर माइनिंग। फिर आप देखोगे box iron ore mining, bauxite mining, stone crushing, bauxite mining, stone crushing, stone crushing. तो इन सभी वजह से आप देखोगे तो रिवर में बेस में क्या हो गया है, जिस वजह से आप अगर देखोगे तो जो रिवर की जो बेस है उसमें सेडिमेंट्स जैसे डिपॉजिट होते हैं ना, इसमें अगर आप देखोगे, ये अगर रिवर है हमारी, ये रिवर है हमारी, तो इसके बेस में स्टोन पाउडर, स्टोन पाउडर आ गया है ड्यू टू अबव जितनी भी क्वेरिंग एक्टिविटीज हो रही हैं। तो इससे क्या हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, इससे क्या हो रहा है, रिवर ओवरफ्लो हो रही है, नेचुरल है। तो ये सबसे ज्यादा देखा गया है कहां पे, वायनाड में, इडुक्की में। बिल्कुल, it leads to flood. क्या हो जाएगा, जितना ज्यादा पत्थर आता जाएगा, वो चतुर काक की कहानी में क्या हुआ था, पत्थर गिराता था पानी ऊपर आता था, तो वही हो रही है। ये चतुर लोग पत्थर गिरा रहे हैं, पानी ऊपर आएगा, डिस्चार्ज के लिए जगह कम है, वॉल्यूम कम है पानी का, तो पानी ओवरफ्लो कर जाएगा। कॉमन सेंस है, ठीक है। तीसरा देखते हैं, क्वेरिंग के बाद आप लोगों ने आइडेंटिफाई भी किया था ये प्रॉब्लम, वेटलैंड इकोसिस्टम। क्या हो रहा है ये, इनका एनक्रोचमेंट हो रहा है, एनक्रोचमेंट हो रहा है किनके द्वारा? अर्बनाइजेशन के लिए, अर्बनाइजेशन के लिए हो रहा है। और किस लिए एनक्रोचमेंट हो रहा है वेटलैंड्स का? रिजॉर्ट्स, हॉलिडे इन्स, ये सब जो बनते हैं, यानी कि एनक्रोचमेंट अर्बनाइजेशन के लिए हो रही है या फिर अदर टूरिज्म रिलेटेड एक्टिविटीज हो रही है उसके लिए हो रही है। तो वेटलैंड्स क्या होते हैं? तो they are the sponges, absorb surplus water, absorb surplus water during floods, during floods. और वही एक तरफ एब्जॉर्ब करते हैं और release water during droughts, during droughts. आपको मालूम है केरला में 2018 में फ्लड आया था, उसके विद इन 20 डेज ड्रॉट भी आ गई थी, पानी की कमी हो गई थी। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए तो ये है फॉरेस्ट इकोसिस्टम। फॉरेस्ट इकोसिस्टम को क्या किया जा रहा है? तो यहां पर आप देखेंगे जितना भी आप लोगों ने कहा स्लोप मिसमैनेजमेंट किया जा रहा है, स्लोप मिसमैनेजमेंट हो रहा है, तो वहां पर आप देखोगे ट्यूबर क्रॉप्स लगा दो, है ना, ट्यूबर क्रॉप्स लगा दो, या फिर स्लोप मिसमैनेजमेंट में आप अगर देखें तो इसके सिवा आप देखो ट्यूबर क्रॉप्स हो रहा है, कुछ प्लांटेशंस आ रहे हैं, इसके सिवा डिफॉरेस्टेशन हो रही है। फिर फॉरेस्ट इकोसिस्टम में अगर आप देखो तो इलीगल बिल्डिंग्स आ रहे हैं, इलीगल बिल्डिंग्स बनाए जा रहे हैं फॉरेस्ट को हटा के। फिर अगर आप देखोगे तो नीलगिरी मुन्नार में बहुत कॉमन है। तो इन सभी से क्या हो रहा है, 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 लूजनिंग ऑफ सॉइल हो रही है, इंक्रीज सरफेस रन ऑफ हो रहा है। तो इन सभी वजह से आप अगर देखें तो एसेंशियली लैंडस्लाइड्स एंड फ्लड्स दोनों बढ़ रहे हैं। इंक्रीज लैंडस्लाइड्स एंड फ्लड्स दोनों आपको देखने मिलेंगी।
नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। तो आईयूसीएन का एक रिपोर्ट है, world heritage outlook 2, IUCN world heritage outlook 2 का कहना है, लिखिए IUCN world heritage outlook 2 colon, लिखिए pressure from human population, pressure from human population, किसका रिपोर्ट है? IUCN world heritage outlook 2, pressure from human population in Western Ghats, in Western Ghats is greater than that faced by, is greater than that faced by many protected areas in the world. तो ये क्या किया, आपके आंसर को एक क्रेडिबिलिटी देगा, मतलब बहुत ज्यादा है many protected areas in the world से बहुत ज्यादा प्रेशर वेस्टर्न घाट्स को फेस करना पड़ रहा है। नेक्स्ट देखिए, डैम कंस्ट्रक्शन, डैम कंस्ट्रक्शन, तो ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ब्लॉक और डाइवर्ट दी, ब्लॉक और डाइवर्ट दी नेचुरल ड्रेनेज, है ना। तो ब्लॉक कर देते हैं, डाइवर्ट कर देते हैं नेचुरल ड्रेनेज को। इसके सिवा अनसाइंटिफिक ओपनिंग होती है, अनसाइंटिफिक ओपनिंग हो जाती है डैम की, कभी भी खोल दिया बिना सोचे समझे, सारे डैम्स में कोऑर्डिनेशन नहीं है, सबने अलग अलग देखा खोल दिया, अनसाइंटिफिक ओपनिंग ऑफ डैम्स हो जाती है, डिजास्ट्रस होती है। जो कि 2018 में 35 out of 54 dams were open simultaneously in Kerala, जिस वजह से फ्लड इतनी ज्यादा आई, तो नेचर से ज्यादा ह्यूमन के वजह से हुआ था। नेक्स्ट देखिए, प्लांटेशन एक्टिविटीज, प्लांटेशन ये क्या करते हैं, तो अगर इनकी बात करें तो <clears throat> नीलगिरीज, अ, नीलगिरीज मतलब ना यूकलिप्टस, यूकलिप्टस, फिर अगर हम बात करें अपना, अ, कॉफी, फिर अगर हम बात करें टी प्लांटेशंस की बात करें, तो ये सब क्या कर रहे हैं, ये सब क्या कर रहे हैं, unable to contribute to ground water recharge, thus increased surface flow. अभी समझिए इसका मतलब क्या हो रहा है।
Causing floods and landslides. मतलब समझ आया क्या कह रहे हैं इससे? तो एक डायग्राम ऐसे में क्या बना सकते हैं, नॉर्मल टाइम्स में क्या होता है, ये हुआ अपना ग्राउंड वाटर रिचार्ज, है ना, this is ground water recharge. Majority पानी जो गिरा वो किसमें गया, ग्राउंड वाटर रिचार्ज में गया, और कुछ इतना पार्ट सरफेस रन ऑफ बन के जाता है। ये क्या है, surface run off, surface run off. अब क्या हो रहा है, ग्राउंड वाटर रिचार्ज कम होती जा रही है। ग्राउंड वाटर रिचार्ज क्या हो गई, कम होती गई, है ना, वो कुछ इतनी हो गई, इतनी गई, तो उतना ही प्रोपोर्शनेट तरीके से सरफेस रिचार्ज क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो इसको भी डॉटेड लाइन से दिखाइएगा ऑब्वियसली, अदरवाइज एग्जामिनर को पता ही नहीं चलेगा ना। तो ये डायग्राम क्लियर हुआ क्या कहना चाह रहे हैं इससे हम, ठीक है। तो ये डायग्राम आप डाल सकते हैं। चलिए, डिफॉरेस्टेशन हो गया, हो गया, हो गया। चलिए, तो इतने कारण काफी हैं जो आपको बता रहे हैं क्यों हो रहा है। अब देखते हैं कुछ मेजर्स क्या हैं, मेजर्स क्या होने चाहिए। What is dotted lines? Dotted line क्या हुआ, कुछ भी फैक्टर होगा इस केस में आपको जो लिखना है। देखिए ये डायग्राम ना मैंने आपको यूनिवर्सल दे दिया है, जब भी फ्लड्स आ रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन आएगा तो लिखिएगा इंपैक्ट ऑफ डिफॉरेस्टेशन, तो वो डॉटेड लाइन वो है। पोस्ट डिफॉरेस्टेशन, डिफॉरेस्टेशन के बाद क्या होगा आप देखोगे वैसे ही डॉटेड लाइंस हो जाएगा। फिर अगर आप देखो डिफॉरेस्टेशन अपने केस में क्या हो रहा है, प्लांटेशन, प्लांटेशन वो हो गया। मतलब कि नॉर्मल केस में ग्राउंड वाटर रिचार्ज, ये थिकनेस ऑफ एरो जो होती है ना, ये स्टैंडर्ड डायग्राम है, जो थिकनेस ऑफ एरो होती है वो दिखाती है इंटेंसिटी कितना ज्यादा हो रहा है। अगर नॉर्मल केस में, नॉर्मल केस वाज सिंगल लाइन बिना डैश्ड। जहाँ नॉर्मल केस में थिकनेस क्या थी ग्राउंड वाटर रिचार्ज की, बहुत चौड़ी थी, बहुत ज्यादा थी, मतलब कि पहले ग्राउंड वाटर रिचार्ज बहुत ज्यादा होता था और इस वजह से सरफेस पे पानी कम फ्लो करता था, तो सरफेस रन ऑफ कम होती थी। अब क्या हो गया है, ground water recharge dotted line वाला पतला हो गया है, मतलब ग्राउंड वाटर रिचार्ज पहले अगर 100 क्यूसेक्स होता था तो अब कुछ 50 क्यूसेक्स होता है। सरफेस रन ऑफ पहले 10 क्यूसेक्स होती थी तो अब उतना ही 60 क्यूसेक्स सरफेस रन ऑफ होने लग गया है। समझ आया ये डायग्राम क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया। चलिए अब मेजर्स पे आ जाते हैं, क्या मेजर्स हैं। और ये स्टैंडर्ड डायग्राम है, एग्जामिनर जानते हैं ये डायग्राम है ना, ये मैंने बनाया नहीं है, मेरा इनोवेशन नहीं है, किताबों में ही मिलता है, वहीं से उठाया गया है। ठीक है, चलिए नंबर वन, ये जो डायग्राम ऐसे होते हैं ना, ये आप ट्रेड के लिए भी यूज कर सकते हैं बहुत अच्छा, कि कैसे ग्लोबलाइजेशन के बाद ट्रेड में चेंजेस आए हैं। तो ये जो एरो की थिकनेस होगी वो हमेशा मैग्नीट्यूड इंटेंसिटी बताएगी। तो अगर कम हो गई है किसी के साथ तो आप कम एरो से दिखा सकते हैं कि पहले ट्रेड इतनी थी अब कम हो रही है। तो इस प्रकार से एरो वाले डायग्राम्स इस प्रकार से आप यूज कर सकते हैं, स्टैंडर्ड डायग्राम्स होते हैं ये। चलिए नेक्स्ट देखिए मेजर्स। पहला देखिए भैया लेजिस्लेटिव, क्या किया जाए लेजिस्लेटिव मेजर्स में। तो सबसे पहले तो डैम सेफ्टी बिल पास करवाइए, डैम सेफ्टी बिल पास करवाइए। क्या है dam safety bill? Scientific monitoring and management, scientific monitoring and management of water in dam. बिल्कुल बिल्कुल, ग्राम सभा को इन्वॉल्व कीजिए, आ रहे हैं उस पर भी आएँगे अभी। नेक्स्ट देखिए डिसेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन कीजिए। तो क्या हुआ डिसेंट्रलाइजेशन में? सबसे पहले तो <clears throat> give gram panchayats the authority, the authority to approve or reject developmental projects. ठीक है, दूसरा कहते हैं यूटिलाइज, याद है एक बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी होती है। क्या होता है ये, किस एक्ट के अंतर्गत बनाई गई है biodiversity management committee? Utilise biodiversity management committee in preparation of, क्या बनाना है इनके द्वारा? In preparation of environmental impact assessment. Yes, CBD act, CBD convention on biological diversity के अंतर्गत उसको इंप्लीमेंट करने के लिए एनबीए है ना, national biodiversity authority, NBA national level पे, state biodiversity board state level पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कौन होता है उसी में थ्री टीयर बॉडी है, तो बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी है, तो उसको यूटिलाइज कीजिए जिसके माध्यम से ईआईए का प्रिपरेशन होगा। तीसरा, तीसरा टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस कीजिए, टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस कीजिए। सोनम, डायरेक्टली आप unacademy पे जाएंगे, आपको सीधा आएगा सब्सक्राइब, तो मेक श्योर वहां पर सब्सक्राइब करें and use the code KC10, don't forget KC10। चलिए, है ना, डायरेक्टली आप जाएंगे, आपको सीधा unacademy जैसे ही आप खोलेंगे UPSC CSE category में आ जाएगा, सब्सक्राइब आपको मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन कीजिए, किसको मैनेज करने के लिए? तो इसको मैनेज करना है आपको माइनिंग को। जो माइनिंग हो रही है ना in Western Ghats, mining in Western Ghats को मॉनिटर कीजिए। कैसे? Using, using satellite imagery, satellite imagery के माध्यम से कीजिए या फिर ड्रोन्स यूज करें। तो इन सबसे रियल टाइम मॉनिटरिंग आपके पास होनी चाहिए। नेक्स्ट, गाडगिल रिपोर्ट के कुछ रिकमेंडेशंस हैं।
Control illegal building, yes yes yes. तो गाडगिल रिपोर्ट की कुछ रिकमेंडेशंस हैं, उनको कीजिए। तो उसमें सबसे पहले क्या कहा उन्होंने, जो क्वेरिंग हो रही है ना वो कमर्शियल ऑपरेटर्स को मत दीजिए। किनके पास होना चाहिए? क्वेरिंग ऑफ स्टोन कमर्शियल लोगों के पास ना हो, रादर कोऑपरेटिव्स के पास हो। With cooperatives like Kudumbashree, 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 control of illegal building, yes yes आएगा अभी वो। सर कोर्स डिटेल कैसे मिलेगी और इसके unacademy ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा? जी जी जी, unacademy ऐप डाउनलोड कीजिए, आपका प्रोफाइल बनेगा, प्रोफाइल बनने के साथ आपको आएगा सब्सक्राइब, तो UPSC CSE कैटेगरी में सब्सक्राइब कीजिएगा, आपको सारे कोर्स मिल जाएंगे, कोई ऐसा पर्टिकुलर कोर्स नहीं है। जैसे ही आप unacademy सब्सक्राइब करते हो जितने भी कोर्सेज होते हैं वो सब आपको उपलब्ध हो जाते हैं। तो ऐसा कोई एक कोर्स दो कोर्स नहीं है, सारे कोर्स मिल जाएंगे। एंड बाकी मैं आपको गाइड कर दूंगा कौन सा कोर्स इस वक्त ज्वाइन करें, डिपेंडिंग अपॉन आपकी जो प्रिपरेशन की लेवल है, ठीक है, तो उसकी चिंता मत कीजिए, ठीक है। तो क्वेरिंग ऑपरेशंस जो हो रहे हैं वो किनके अंतर्गत हो? कुडुम्बश्री के अंदर होंगे। तो ये आपको मेन ध्यान रखना है। तो इससे क्या होगा, कोऑपरेटिव्स करेंगे क्वेरिंग का काम, तो इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, रिड्यूस्ड वल्नरेबिलिटी टू फ्लड्स होगी। ये जो हो रहा था ना, ड्रेनेज बेसिन क्या हो गया है, पूरा का पूरा चोक हो रहा है, वो होता हुआ नहीं दिखेगा। E S Z one area dams and sand mining, हाँ हाँ, ई आई ए के अंतर्गत इको, इको सेंसिटिव जोन्स घोषित करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए गाडगिल रिपोर्ट ने क्या कहा है। तो उन्होंने कहा है रिकमेंडेड, रिकमेंडेड क्या कहा है रिकमेंड, तो उन्होंने रिकमेंड किया है, आप अगर देखोगे 64% of Western Ghats under ecologically sensitive zone या इको सेंसिटिव एरिया के अंतर्गत होना चाहिए। यही चीज को कस्तूरी रंगन ने कितना कर दिया है, नंबर्स आपको मालूम होने चाहिए। कस्तूरी रंगन ने कहा भैया 64% पे तो बवाल हो गया, क्या करोगे? तो कस्तूरी रंगन ने कहा 37% ऑफ इको सेंसिटिव जोन होना चाहिए। नेक्स्ट अगर हम देखें, नेक्स्ट अगर हम देखें others. इसके सिवा आप देखें क्या करें, जितना भी इलीगल कंस्ट्रक्शन हुआ है उसका रिमूवल कीजिए, removal of illegal construction, removal of illegal construction. Next अगर हम देखें, नेक्स्ट अगर हम देखें तो ग्रीन कॉरिडोर्स होने चाहिए, ग्रीन कॉरिडोर्स होने चाहिए। वो क्या करेंगे, ग्रीन कॉरिडोर्स बनाएँ जो कि वाटर को सबसे पहले तो क्या करें, जो कि ग्राउंड वाटर रिचार्ज में भी मदद करेंगे और एनिमल मूवमेंट के माइग्रेशन के, एनिमल माइग्रेशन में भी मददगार साबित होंगे। तीसरा अगर आप देखें तो आप लोगों ने जैसा कहा इलीगल बिल्डिंग वगैरह रिमूवल हो उसका, इलीगल कंस्ट्रक्शंस का। एंड फिर अगर हम देखें स्ट्रिक्ट इंप्लीमेंटेशन ऑफ लॉज होने चाहिए, strict implementation of EIA scrutiny, strict implementation होना चाहिए एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट का। एंड यही सारी कुछ चीज़ें हैं जो होनी चाहिए। तो इससे आप एक, एक ठीक ठाक अच्छा खासा आंसर आप लिख सकते हो। क्या क्या मेजर्स हो गए, तो बाकी को आप क्या मेजर्स होंगे इसके सिवा, जो यहाँ पे लिखा है इसका उल्टा कर दीजिए, है ना। प्लांटेशंस को रेगुलेट कीजिए, फॉरेस्ट इकोसिस्टम में स्लोप मैनेजमेंट ठीक से कीजिए, बट वो सब लास्ट में रखिए, लास्ट में रखिए। वेटलैंड इकोसिस्टम को कैसे मैनेज करना है, इंक्रोचमेंट कम कीजिए, तो वो सारी चीज़ें आप उल्टा करके लिख सकते हो, बट उसमें मज़ा नहीं आता है ना। वैसे पॉइंट्स तो सब लिखेंगे, तो वो भी रखना है आपको, लेकिन लास्ट में लिखिएगा उसी को उल्टा करके। Yes, theme based topic EIA आएगा, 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 मुझे ध्यान है, ड्राफ्ट ईआईए बिल लाना है, तो वो करेंगे हम, don't worry, वो आने वाला है, लेके आएँगे एंड जल्दी करते हैं। अरे बाबा, हम्म, तो फिर से ये दिक्कत आ रही है। आ, रुकिए एक मिनट, जरा सा मुझे आ, लिख लेता हूँ मैं भी, ई आई ए मुझे आना है, ये तो सही है, तो एक मिनट दीजिए, एक मिनट दीजिए। तो अगला सवाल है हमारा आज का क्वेश्चन थ्री, फार्मा सेक्टर करें। चलिए पहले ये करते हैं, British introduced education system in India, कल भी पेंडिंग था तो आज इसको निपटा देते हैं। तो फार्मा सेक्टर उसके बाद हम कर सकेंगे। तो ये छोटा सा सवाल है, I guess जितना टाइम है हमारे पास उसमें हम मैनेज कर लेंगे। ओहो हो, फिर से मैं अटक गया। <laughs> दो मिनट, मुझे लग ही रहा था।
बढ़िया, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए चलते हैं अगले मुद्दे पे। तो अगला सवाल है हमारा, अंग्रेजों ने भैया उनको ऐसा क्या हो गया, इतने भले लोग तो थे नहीं कि हमारे देश में एजुकेशन लेके आए होंगे। तो आपके लिए सबसे पहले, आपके लिए सबसे पहले तो जो काम है वो क्या है, जो होमवर्क है आपका, इसी नोट्स में आप एक दो पेज चिपका के क्या लिखोगे, development of education in India, है ना। ये आपका काम है कि कैसे आप देखो मैकॉले के मिनट्स आए, वुड्स डिस्पैच आया, हंटर कमीशन का रिपोर्ट आया, उसके बाद आप देखो कैसे गांधी जी आए तो उनके टाइम वर्धा कमेटी रिपोर्ट आई, सैडलर कमीशन आया, है ना, फिर ऐसे ही हार्टॉग कमीशन आया, फिर कैलकाटा का एक यूनिवर्सिटी सर्कुलर आया था वो आया। तो ये सारी कैसे डेवलप की हैं एजुकेशन को इंडिया में, ये आपके पास स्टैटिक का आपको एक कंसाइज करके होना चाहिए। डेढ़ पेज में पूरा एजुकेशन सिस्टम इन इंडिया कैसे डेवलप की है, सिंक्रोनाइज टाइम के मैनर में, टाइम के मैनर में, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको डालना है, ठीक है। तो ये आपका होमवर्क होगा। कहां से लोगे, स्पेक्ट्रम लो, एजुकेशन का चैप्टर है पूरा का पूरा, उसको समराइज करके जैसा आप Mains में लिखते हो, टाइम आया कब, क्या की रिकमेंडेशन थे, नेक्स्ट कब आया, क्या की रिकमेंडेशन थे, नेक्स्ट, ये आपको करना होगा, ठीक है। हम न्यू हैं, गुड आफ्टरनून शुभम, मैं बढ़िया हूं। Can you provide some help for geography optional for this year mains? देखिए ऑप्शनल के लिए इस वक्त मैं यहां पर कुछ नहीं कर रहा इसमें, सॉरी चिराग, मतलब अभी कुछ नहीं है ऑप्शनल का, मैंने कुछ किया नहीं है। आप चाहें तो पर्सपेक्टिव्स इन ज्योग्राफी का एक कोर्स मैंने कराया है, ऑप्शनल का कोर्स नहीं है, एक स्टार्टिंग की क्लास है, आप देख सकते हैं let's crack channel पे ही, इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा। एंड ज्योग्राफी ऑप्शनल कुछ बेसिक्स पर्सपेक्टिव आप लिंक कर सकोगे और समझ सकोगे। तो काफ़ी लोगों को दिक्कत होती है पर्सपेक्टिव समझने में, तो एटलीस्ट आपको समझने में मददगार साबित होगा, तो वो आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो एका एक शुरू हो जाइए बताना क्या हुआ अंग्रेजों को ऐसा कि वो कुछ लेके आए इंडिया में एजुकेशन, है ना। 1835 में बेंटिक्स एजुकेशनल पॉलिसी आई बेस्ड ऑन मैकॉले, ठीक है। तो पहला आपने कहा जो कारण है वो थे उनके create a class of English educated Indians. तो इससे क्या होना था, आप जो कह रहे हो उससे दो बेनिफिट थे, दोनों बताओ। ठीक है, एक तो हुआ पॉलिटिकल, है ना, कि लॉयल्टी होगी, लॉयल्टी होगी। दूसरा, दूसरा और क्या होगा? लॉयल्टी होगी। और अरे बाकी लोग कहाँ हैं भाई? अंग्रेजों ने एजुकेशन क्यों लाया, सबको ही बता दो। अंग्रेज अगर एजुकेशन लाए, create demand for factory made goods, क्योंकि ये लोग क्या होंगे, इंडियन बाय कलर, लेकिन ब्रिटिश बाय टेस्ट। तो जो ब्रिटिश का फैक्ट्री मेड गुड्स होगी ये लोग भी कंज्यूम करेंगे, तो मार्केट गांव-गांव तक पहुंच सकेगा। तो ये भी एक कारण है। ठीक है, और क्या कारण था एजुकेशन लाने का? और क्या कारण था? मैकॉले ने तो साफ-साफ लिखा है क्या कारण था। क्लर्क बनाना था उनको अपने काम में, एडमिनिस्ट्रेटिव नीड्स के लिए चाहिए था कि नहीं चाहिए था? कि एडमिनिस्ट्रेटिव नीड्स, एडमिनिस्ट्रेशन में जो लोअर, लोअर कांस्टेबुलरी है उसमें भर्ती करवा दो। Cheap supply of educated Indians to subordinate post in administration. Exactly, exactly. तो एडमिनिस्ट्रेटिव बेनिफिट्स थे। और क्या था? और क्या कारण रहा होगा? To eradicate social evils in India to some extent. Uh, नहीं, नहीं, आप रिलीजियस एस्पेक्ट पे जा रहे हो तो रिलीजियस ही है, लेकिन कौन सा रिलीजियस होगा बताइए? क्या पर्पस था रिलीजियस में ही बताइए। सोशल इविल्स इन लोगों ने ना अठारह सौ सत्तावन के बाद इरेडिकेट करना ही बंद कर दिया, स्ट्रिक्ट फॉलो करना शुरू कर दिया। बोला कि हमें कोई लेना देना नहीं, तुम्हें जैसे अपने धर्म को चलाना है चलाओ। अठारह सौ सत्तावन के बाद वो ये चीज सीख गए थे, तो सोशल इविल्स इविल्स नहीं हटा रहे थे उसके बाद। इंडियंस ब्राउन इन कलर, सती प्रथा, यस उस टाइम तक विलियम बेंटिक ने किया था। ग्लोरीफाइंग ब्रिटिश कॉन्कर, रिलीजियस में मिशनरी एक्टिविटीज, मिशनरी एक्टिविटीज, इनको ब्रिटिश सिस्टम ऑफ एजुकेशन दोगे तो इनको आप इजीली मिशनरी एक्टिविटीज के अंदर कर सकते हो, कंट्रोल कर सकते हो। तो स्पेशली सेरामपुर मिशनरीज, कलकत्ता के पास सेरामपुर है, तो सेरामपुर मिशनरीज बहुत एंथुजियास्टिक थे एजुकेशन स्प्रेड करने में। उनका कहना था कि अगर उनको हम वेस्टर्न एजुकेशन देंगे तो इनका जो अपना डोमेस्टिक फेथ है वो कहीं ना कहीं डिस्ट्रॉय हो जाएगा, तो उसके बाद हम इनको इजीली कन्वर्ट कर पाएंगे। तो वो भी एक फैक्टर था। अ, निधि एक्चुअली ना आपको क्वेश्चन का टोन समझना होगा। तो अगर टोन आएगा ऐसा कि in spite of selfish, in spite of selfish nature of British, the education, the education in India had numerous positive benefits, enumerate, इस टाइप का क्वेश्चन आ जाएगा तो आप ये सब लिखना, फीमेल एजुकेशन से क्या-क्या बेनिफिट्स हुए। लेकिन यहां पे जो ये टोन है ना, साफ-साफ आपको कह रहा है, इसीलिए मैं आपके लिए जो वीडियो भी बनाया हूं टेल वर्ड्स पे, उसमें मैंने कहा है हमेशा टेल वर्ड्स से इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन का टोन, क्वेश्चन का टोन। तो क्वेश्चन का टोन साफ-साफ कह रहा है कि ज्यादा उनको ऐसा ग्लोरीफाई मत करना। क्वेश्चन साफ-साफ कह रही है आपको कि उस ब्रिटिश ने किया है तो नेगेटिव चीजों के लिए किया है, वो आइडेंटिफाई कीजिए, वो आइडेंटिफाई कीजिए। यस मृण्मयी, आपने जो पकड़ा बहुत अच्छा कहा ये। तो यस ये हुआ, अब ये हुआ, अ, तो मैंने administrative economic to consolidate British rule in India, consolidate British rule in India कैसे? एजिटेशन, नहीं नहीं नहीं, वो दिवाली की ब्रेक में ही होगा I guess. Agitation, agitation क्या होगा आपको मालूम है? जो अर्ली मॉडरेट्स थे उनका क्या कहना था? उनका कहना था बेनेवोलेंट। ब्रिटिश क्या है? बेनेवोलेंट डेस्पोटिज्म में यकीन करने वाले लोग हैं। ये लोग क्या है? बेनेवोलेंट लोग हैं, है ना। ब्रिटिश का क्या था? बेनेवोलेंट रूल है, तो वो वाला एस्पेक्ट था। तो उनको, क्योंकि वो वेस्टर्न एजुकेशन में पढ़ लिख के आए थे, तो उनको लगता था कि अंग्रेज इंडिया में शासन कर रहे हैं, हम लोगों को सिविलाइज्ड बना रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, अंग्रेज को सलाम ठोको, बहुत अच्छे लोग हैं, हमें सिविलाइज बना रहे हैं। तो ये वाला एस्पेक्ट आना शुरू हो गया, क्यों इनके अगेंस्ट एजिटेट करोगे? तो ये लोग तो इनलाइटेंड इंडियंस को लगता था कि ये लोग सेवियर हैं, ये लोग हमारे सेवियर हैं, तो ये भी एक कारण था एजुकेशन को प्रमोट करने का। Destroy Indian traditional system of education. और क्या, सिर्फ ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ एजुकेशन को डिस्ट्रॉय करने से क्या और भी तो कुछ होगा? उससे क्या आता है ट्रेडिशनल इंडियन सिस्टम से? इंडिया का कल्चर होगा, कुछ इंडिया का आप देखोगे तो अपना कॉटेज इंडस्ट्रीज की एजुकेशन होगी, वो सब कुछ डिस्ट्रॉय किया गया था उसके तहत। ठीक है, और कुछ बताइए, और कोई किसी को याद है और कोई पॉइंट? अंग्रेज क्यों एजुकेशन लेके आए होंगे? Introduce modern sciences, again question का टोन पढ़िए, टोन, टोन इज इंपॉर्टेंट। कह रहा है आपको ब्रिटिश लाए अपने पर्पसेस के लिए, हमें क्या उससे अंग्रेजों को मॉड हमें नहीं देना था उनको साइंस। नेगेटिविटीज आइडेंटिफाई कीजिए।
Making a drift between educated and uneducated classes. तो उसी से निकलता है पॉलिसी ऑफ डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन। उनका कहना था ना, जो आज भी आप हमारे समाज में देखोगे कुछ ना कुछ दिखता है। मिडिल क्लास क्या है? मिडिल क्लास एक दिशा देता है किसी भी देश को किस तरफ जाना है। तो इसीलिए जब मिडिल क्लास प्रोटेस्ट करता है तो बहुत डेंजरस हो जाता है, क्योंकि मिडिल क्लास एक वैसा क्लास है जो यूजुअली अपने रोटी कमाने में लगा रहता है, अपने आप को ऊपर उठाने में लगा रहता है। लेकिन ये जो मिडिल क्लास है ये सबको दिशा देता है किस तरफ देश को आगे लेके जानी है। तो उनका सोच थी, उनकी सोच थी कि क्यों ना हम ये मिडिल क्लासेस को ब्रिटिश बाय हार्ट बना दें इस एजुकेशन के थ्रू, और अगर ये वो दिशा में जाने शुरू हो गए तो बाकी के जो गरीब तबके हैं वो भी इन्हीं का अनुकरण करेंगे, है ना, इन्हीं को फॉलो करेंगे, तो वो लोग भी अपने आप ब्रिटिश सिस्टम्स में आने शुरू हो जाएँगे। तो इसीलिए इन लोगों ने सोचा कि पॉलिसी ऑफ डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन को यूज कर सकते हैं ब्रिटिश एजुकेशन प्रोवाइड करने में। <clears throat> Used education, revolt, control, agitation and nationalism to gain their control over power. Domination, domination, domination. Yes, तो यही फैक्टर्स हैं, यही फैक्टर्स हैं। आइए इनको अब एक एक करके हम, मतलब नेगेटिव फैक्टर्स अगर आपसे पूछे तो इतने ही हैं, तो आइए इनको अब कंसोलिडेट करके लिख लेते हैं। तो आपको जान के हैरत होगी, तो जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जब इंडिया में एजुकेशन लेके आई उस टाइम वो फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रही थी, तो उसके बावजूद वो लेके आई, तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ तो नेगेटिव जरूर रहा होगा। तो आइए इनको समझते हैं। तो अगर इंट्रोडक्शन लिखना है तो लिखिए, loyalist ideas to be inculcated in Indian mind, definitely यही कारण था, एग्जैक्टली। तो लिखिए, East India Company, East India Company for the first 60 years, for the first 60 years took no interest in promoting education, took no interest in promoting education. East India Company for the first 60 years took no interest in promoting education. However, however, In 1835, in 1835, Bentinck's, William Bentinck, Bentinck's education policy was introduced. Bentinck's educational policy was introduced. Full stop. Macaulay's minutes, Macaulay's minutes, Macaulay's minutes point out, point out, Macaulay's minutes point out at hidden agendas, points out at hidden agendas in introduction of British education. Macaulay's minutes points out at hidden agendas of introduction of British education system. तो लिखिए, why British promoted education in India. इतने अच्छे लोग तो वो नहीं थे साहब, क्यों किया? ये है पर्पस। चलिए, तो पहला अगर आप देखोगे पॉलिटिकल मोटिव्स, पॉलिटिकल मोटिव्स क्या थे? पॉलिटिकल मोटिव्स आइडेंटिफाई कीजिए। तो इंग्लिश एजुकेशन, इंग्लिश एजुकेशन आएगा तो एक बॉन्ड बनेगा between ruler and the ruled, एक बॉन्ड बनेगा। अरे अंग्रेजी बोलते हैं सब, एक मिडिल क्लास अंग्रेजी बोलेगी, अपने आप को अंग्रेज समझेगी, तो एक वो बनेगा। दूसरा, एक स्टेबिलिटी ऑफ ब्रिटिश राज होगी, क्योंकि एक इंग्लिश एडमिनिस्ट्रेशन एस्टैब्लिश होगा, जिसमें इंग्लिश लॉज से लेके लैंग्वेज तक एज इट इज आप लोग ला सकेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो कंटिन्यूटी होगी। तो इससे क्या होगा? कंटिन्यूटी मिलेगी, continuity between UK and its colony, कोई गैप नहीं है, है ना, कंटिन्यूटी हो जाएगी। नेक्स्ट देखा जाए तो ये तो वे पॉलिटिकल मोटिव्स। दूसरा देखते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव मोटिव्स क्या थे।
Administrative motives. तो ये अगर आप देखें तो आपको मालूम ही है, cheap supply of Indians to subordinate posts. Administration में जो सबॉर्डिनेट पोस्ट्स, पोस्ट्स हैं उसमें क्या होगा, एक चीप इंडियन सप्लाई होती रहेगी। कहां से छोटे पोस्ट के लिए इंग्लैंड से किसी को लाएंगे तो यहीं से भिजवा देंगे। तो इसीलिए आप अगर देखो चार्टर एक्ट 1833 जब पास किया गया था तो was passed during the time of grave financial crisis. समझ आया? फाइनेंशियल क्राइसिस का वक्त था, उस टाइम पैसा नहीं था, तभी इनको ये बुद्धि आई, अच्छा ये सैलरी में जो खर्चा हो रहा है ना लोअर पोस्ट के लिए, क्यों ना इंडियंस को लाना शुरू कर दे, तो इनको पढ़ा लिखा दो थोड़ा बहुत, और ये सारे काम तो इनसे भी करवा सकते हैं क्लर्क वाला। तो वो वाले जो जॉब्स हैं, क्लरिकल जॉब्स हैं एंड सबॉर्डिनेट पोस्ट्स हैं, वो सब हम इससे, इसके लिए ले आते हैं। तो ये पर्पस था। Next, economic motive. Economic motive, तो ये अगर आप देखो क्या क्रिएट कर रहे थे, creating Indians who are, who are British in tastes and values. तो इससे क्या होगा, है ना, कल उस टाइम की मूवीज जो दिखाती हैं क्या दिखाते हैं, साहब सूट पहन के हैट पहन के चल रहे हैं, तो ये क्या है, ये वही चीज है। तो इकोनॉमिक मोटिव्स था, तो इससे क्या होगा, ये एंग्लिसाइज्ड इंडियंस होंगे, एंग्लिसाइज्ड इंडियंस होंगे। ये एंग्लिसाइज्ड इंडियंस क्या करेंगे, मार्केट है ये for British goods, for British goods.
Goods from British industries, है ना। हैट पहन के चल रहे हैं, सूट पहन के चल रहे हैं, यूके की फैक्ट्री में बने हुए कपड़े हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या है? इकोनॉमिक मोटिव्स थे। तो वुड्स एजुकेशनल डिस्पैच ने तो इसको आइडेंटिफाई भी किया है, आइडेंटिफाई भी किया है सेम चीज कि इनसे इंडिया से रॉ मटेरियल लेंगे, इनको ब्रिटिश गुड्स हम देते रहेंगे प्रोसेस्ड। फिर अगर हम देखें नेक्स्ट आता है रिलीजियस मोटिव्स। रिलीजियस मोटिव्स तो स्पेशली क्रिश्चियन मिशनरीज, खाली मिशनरीज लिखिए, क्रिश्चियन लिखना है तो लिख सकते हैं, बाकी मर्जी। मिशनरीज जो थे thought that modern education would destroy would destroy the traditional faith of Indians, would destroy the faith of Indians in their. उनको एक्चुअली लगा कि जो अफ्रीका वगैरह में इनका सक्सेसफुल हो रहा है बाकी जगह में, तो बाकी कॉलोनीज में उन लोगों ने देखा कि इनको मॉडर्न एजुकेशन दो तो ये लोग भूल जाते हैं अपना कल्चर और जल्दी ही अडॉप्ट कर लेंगे। तो उन लोगों ने भी यही सोचा कि इंडियंस का जो फेथ है in their own culture, in their own religion, Indians भी भूल जाएंगे इनको अगर मॉडर्न एजुकेशन दे दें तो। और इस वजह से वो लोग क्रिश्चियनिटी ले लेंगे, क्रिश्चियनिटी ले लेंगे। स्पेशली याद रखिएगा इसमें कौन थे? सिरमपुर, कैलकाटा के पास है सिरमपुर जगह है, तो सिरमपुर मिशनरीज बहुत एंथुजियास्टिक थे, ठीक है। तो डेस्मंड टूटू, उनकी एक बहुत अच्छी लाइन है, बहुत अच्छी लाइन है इसी पे, मिशनरी एक्टिविटीज पे। कुछ ऐसी लाइन का आप गूगल कीजिएगा, बहुत अच्छी लाइन है, कभी यूज करना ऐसे वगैरह में। तो ये लाइन कुछ ऐसी है कि, uh, when I closed, uh, uh, missionaries came and they asked me to close eyes. We had the lands, the missionaries had the Bible. Missionaries asked us to close the eyes, and when we opened, we had the Bible, they had the land. तो कुछ ऐसा लाइन है, तो पढ़िएगा कभी, ऐसे में लिखने के लिए काम रखिएगा, यूज कीजिएगा, तो यूज कर सकते हैं उसको। पांचवा अगर आप देखो तो एक पॉलिसी थी ऑफ डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन।
Policy of downward filtration, उसका भी क्या रोल है? पॉलिसी ऑफ डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन, तो जिसके तहत make higher classes blind followers of the government, the masses will follow them, the masses will follow them. फिर अगर देखा जाए finally to prevent agitation, enlightened Indians जो थे, पढ़े लिखे, है ना, British education, educated Indians, enlightened Indians जो थे वो अगर हम देखें तो उनको लगता था एफिनिटी थी किसको, to British rule and believed it and believed in कि एक British sense of justice, believed in the British benevolence and sense of justice, कि ब्रिटेन और कुछ करे ना करे, उनके यहाँ प्रॉपर वकील होते हैं, कोर्ट होता है, जस्टिस बहुत अच्छा तुरंत मिल जाएगा। आप गलत करोगे तो ब्रिटिश गलत को गलत, सही को सही बोलेंगे। वो बेनेवोलेंट लोग हैं, अच्छे लोग हैं, आपके ऊपर रूल कर रहे हैं, आपकी भलाई के लिए कर रहे हैं, हम इंडियन लोगों को सिविलाइज कर रहे हैं, बहुत अच्छे लोग हैं, हमें भी इंडस्ट्रियलाइज करेंगे, हमें भी कल को इकोनॉमी हमारे यहाँ भी इंडस्ट्री लगेगी और ग्रो होगी। रेलवे बन रहा है, देखो देखो रेलवे बन रहा है, नौकरी आएगी, हमारे यहाँ भी फैक्ट्री आएगा। तो इस प्रकार के वो लोग ब्रेन वॉश्ड लोग थे। तो ये उनके यहाँ एक फीलिंग थी। तो अंग्रेज जानते थे एक ऐसा क्लास बना लेंगे तो एजिटेशन वगैरह नहीं हो पाएगी, क्योंकि इनलाइटेंड इंडियंस हैं, मास इनको फॉलो करते हैं। आपने देखा होगा स्टार्टिंग तक मासेस इन्हीं को फॉलो कर रहे थे। तो जब इनमें एक ट्रेंड आया स्वदेशी में 1905 में पहली बार इनमें एक रेडिकल्स का सेक्शन आना शुरू हुआ, तब जाके कहीं धीरे धीरे एजिटेशन आने शुरू हुए। फिर गांधी जी आ गए, वो तो उखाड़ के फेंकने में यकीन करने लग गए इसको कि कुछ ब्रिटिश बेनेवोलेंस नहीं है, सेंस ऑफ जस्टिस बिल्कुल भी नहीं है, तो वो सब आना शुरू हो गया। तो आप देख सकते हो ये सारे चेंजेस आए।
ठीक है, तो कल करेंगे लोकेशनल फैक्टर्स वाले क्वेश्चन, कल कर लेंगे। एंड आज यहीं पर रोकते हैं। वीडियो पसंद आया होगा जरूर लाइक कीजिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। एंड आपको मैं बता दूं, जब भी unacademy पर आए यूज द कोड KC10, क्योंकि इससे आपको 10% ऑफ मिलता है। साथ साथ आपको मेरी मेंटरशिप भी मिलती है, जिसमें मेरी डायरेक्ट हैंड होल्डिंग होगी, कोई ऑफिस स्टाफ नहीं है, कोई इंटरमीडियरी नहीं है। डायरेक्टली आपके जो भी डाउट्स हैं आप मुझसे पूछ सकते हैं। एंड बेस्ट नोट्स मैं टाइम टू टाइम आपको देता रहूँगा। एंड जो गाइडेंस है मेरी, वैसे मैं ज्योग्राफी, एनवायरनमेंट, आईआर पढ़ाता हूँ, लेकिन बाकी सब्जेक्ट्स ऑफ जीएस में भी मैं अच्छे से आपको गाइड कर सकता हूँ, कहाँ से पढ़ना है, क्या करना है, ऐसे कैसे लिखनी है, ज्योग्राफी ऑप्शनल कैसे लिखना है, तो वो सारे ध्यान मैं आपका रखूँगा। सर एक बार फर्स्ट क्वेश्चन दिखा दो। डेफिनेटली फर्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, what is soil organic carbon, discuss the utility of soil organic carbon, identify the factors affecting the levels of soil organic carbon. ठीक है, चलिए तो यहीं पर रैप अप करते हैं, यहीं पर रैप अप करते हैं। And thank you so much for joining and have a great day ahead. Make sure, make most of it, productive बनाएं, चीजें रिवाइज करें एंड मैक्सिमम बेनिफिट लें। Don't forget to like the video as well. So thank you so much for joining. Have a great day ahead. Thank you guys. Thank you so much.